हेलो बच्चों, कैसे हो आप लोग? Myself TARACHAND, team math CLC Sikar. So हम लोग आज अपने GuruNEETi के नेक्स्ट एपिसोड 13 के अंदर डिस्कस करने वाले हैं DEFINITE INTEGRATION के बारे में, ठीक है। सो DEFINITE INTEGRATION आपका जैसे INTEGRATION का एक्सटेंडेड पार्ट होता है, ठीक है, और वो काफ़ी कुछ आपका प्रॉपर्टीज़ के ऊपर डिपेंड करता है, ठीक है, वहाँ पर प्रॉपर्टीज़ काफ़ी सारी लगती है। सो चलिए स्टार्ट करते हैं हम कि लास्ट जो भी हमारे सामने अटेम्प्ट्स हुए थे, ठीक है, उसमें JEE Main के अंदर DEFINITE INTEGRATION से किस टाइप के क्वेश्चंस पूछे गए थे। क्लियर है? सो चलिए बात करते हैं, स्टार्ट करते हैं आज का हमारा पहला क्वेश्चन। और फर्स्ट क्वेश्चन क्या है देखिए, if the value of the integral 0 to 1 by 2 x square divide by 1 minus x square to the power 3 by 2 dx is k by 6, then find value of k। तो k की वैल्यू हमें कैलकुलेट करनी है। तो चलिए देखिए, जैसा INTEGRATION दिखाई दे रहा है, ठीक है, ऊपर 0 से 1 बाई 2 लिमिट भी है, नीचे x भी है। सो x को पुट कर लेते हैं हम sin theta. सो x को मैं sin theta put करता हूं तो dx कितना आ जाएगा मेरे पास, cos square theta into d theta, cos theta into d theta, cos theta into d theta, sin theta का डिफरेंशिएशन cos theta। साथ में देखिए DEFINITE INTEGRATION में हम लिमिट भी चेंज करते हैं, तो देखिए जब x टेंडिंग टू 0 होगा तो थीटा टेंडिंग टू भी 0 होगा। When x tending to 1 by 2 तो थीटा टेंडिंग टू क्या होगा आपके सामने, पाई बाई 6, ठीक है। वन बाई टू कब होता है साइन थीटा, थर्टी डिग्री पे, x square sine square theta divide by 1 minus sine square theta that is cos square theta. Cos square theta की पावर थ्री बाई टू जब करेंगे तो स्क्वायर से 2 कट जाएगा और 3 आ जाएगा, so there will be cos cube theta, और साथ में आएगा आपके पास में dx की जगह पे cos theta into d theta। इसके बाद में देखिए एक कॉस थीटा कट जाएगा आपका यहाँ पे, और आपके सामने आएगा sine square theta by cos square theta that is tan square theta into d theta, और INTEGRATION आपका as it is. Tan square theta को इंटीग्रेट करने के लिए हम क्या करेंगे, इसको सेग में कन्वर्ट करेंगे, तो ये हो जाएगा sec square theta into sec square theta minus one into d theta, और इसको हम इंटीग्रेट कर देंगे, और साथ में इसकी जो लिमिट है आपकी 0 से पाई बाई सिक्स, ये इसमें पुट कर देंगे। तो यहीं से देखिए हमारा आंसर आएगा। जब देखिए आप इसके अंदर पाई बाई सिक्स पहले इसको इंटीग्रेट करेंगे तो आपको मिलेगा टेन थीटा माइनस वन का होगा थीटा, और इसमें हमें लिमिट पुट करनी है 0 से पाई बाई सिक्स। तो देखिए जब पाई बाई सिक्स पुट करेंगे तो टेन पाई बाई सिक्स होता है tan thirty, that is one by root three, और माइनस थीटा होगा आपका पाई बाई सिक्स, और जब जीरो पुट करोगे तो दोनों टर्म जीरो हो जाएगी। और आपको दिया गया है कि ये जो है ये किसके इक्वल है, ये के बाई सिक्स के इक्वल है, तो के की वैल्यू क्या होगी, तो इसको सिक्स के साथ मल्टीप्लाई कर दीजिए तो ये आ जाएगा आपका six time one by root three minus pi by six.
तो देखिए इसको जब मल्टीप्लाई करेंगे तो अंदर सिक्स जाएगा, सिक्स के फैक्टर कर दिए टू इंटू थ्री, तो नीचे वाले रूट थ्री से ये कट के हो जाएगा two root three minus six से सिक्स कट के यहाँ पर आ जाएगा आपका पाई। तो ये आपका सही आंसर होगा और के की वैल्यू होगी। और ऐसा हमारा कौन सा ऑप्शन है, देखिए फोर्थ ऑप्शन है जो कि सही आंसर है। क्लियर है बच्चों? सो चलिए आगे बात करते हैं नेक्स्ट सेकंड क्वेश्चन। और सेकंड क्वेश्चन में देखिए क्या दिया है हमें, हमें इस INTEGRATION को करना है और ये INTEGRATION देखिए काफी बड़ा INTEGRATION है, ठीक है आपका, ठीक है। तो थोड़ा सा आपको इसको ध्यान से करना है देखते हुए, ठीक है। तो देखिए जब भी इस टाइप का बड़ा INTEGRATION आता है ना, तो आप हमेशा इस टाइप की कोशिश कीजिए कि ये देखने की ये किस चीज का डिफ्रेंशिएशन है। तो सबसे पहले तो ये जो टर्म बाहर है, ठीक है, क्योंकि दो टर्म का सम आ रहा है यहाँ पर, और दो टर्म का सम जनरली किसी न किसी चीज का डिफ्रेंशिएशन बनता है, सम या डिफरेंस। तो हम इसको मल्टीप्लाई करके चेक करते हैं एक बार कि ये किस चीज का डिफ्रेंशिएशन है। तो देखिए इसको इसके साथ मल्टीप्लाई करेंगे तो हमें मिलेगा tan cube x, two sec square x में से टू को बाहर ले लिया तो अंदर आ जाएगा सेक स्क्वायर एक्स, और ये इसके साथ में मल्टीप्लाई होकर के आ जाएगा sine to the power four three x. अब देखिए यहाँ पर जब मल्टीप्लाई करेंगे तो एक थ्री यहाँ पर पहले से प्रेजेंट है, लेकिन ये साइन सिक्स एक्स है जबकि बाहर साइन थ्री एक्स था, तो साइन सिक्स एक्स को भी हम थ्री में कन्वर्ट कर लेते हैं, तो ये हो जाएगा two sine three x cos three x. So इसको कर दिया two into three tan x sine three x, एक साइन थ्री एक्स यहाँ पर है और एक यहाँ से भी आएगा, तो ये मिलकर के कितना हो जाएगा आपके सामने sine square plus sine cube three x हो जाएगा। अच्छा टेन एक्स एक यहाँ पर है, तीन वहां पर था, तो ये मिलकर के हो जाएगा चार, और साथ में एक यहाँ पर फॉर्मूला लगाओगे तो कॉस थ्री एक्स की टर्म भी आएगी। ये हमारा INTEGRATION बन गया। अब देखिए हमें इधर दिखाई दे रहा है sine to the power four और टेन क्यूब, और इधर दिखाई दे रहा है tan to the power four और साइन क्यूब। तो हमें ऐसा लग रहा है कि इधर टेन का डिफ्रेंशिएशन हुआ होगा क्योंकि साथ में सेक भी आ रहा है, और इधर साइन का डिफ्रेंशिएशन हुआ होगा क्योंकि साथ में कॉस भी आ रहा है। लेकिन देखिए जब मैं इधर टेन की पावर फोर एक्स का अगर डिफ्रेंशिएशन की बात करूं तो बाहर मेरे को क्या चाहिए होगा, बाहर मेरे को फोर चाहिए होगा, जबकि मेरे को बाहर टू दिया गया है, तो टू को फोर तो हम बना सकते हैं। इस टू को, इसको भी टू से मल्टीप्लाई कर दिया, इसको भी टू से मल्टीप्लाई कर दिया, और साथ में हमने इसको टू से डिवाइड कर दिया। लिमिट हमारी एज it is रहेगी पाई पाई सिक्स से पाई पाई थ्री। चलिए तो टेन की पावर फोर तो आ गया, और साथ में हमें लगा कि साइन की पावर थ्री एक्स का डिफ्रेंशिएशन होगा, साइन की पावर फोर एक्स का, क्योंकि इधर साइन थ्री एक्स आ रहा है उसके बाद में, और इधर साइन फोर था, तो साइन की पावर फोर थ्री एक्स का हमें ऐसा लग रहा है कि ये इसका डिफ्रेंशिएशन है। चलिए एक बार चेक कर लेते हैं।
देखते हैं टेन की पावर फोर का डिफ्रेंशिएशन आएगा फोर टेन क्यूब प्रेजेंट है यहाँ पर, टेन का differentiation sec square x present है और दूसरी टर्म एज it is, तो पहले वाला तो हो रहा है एकदम फिट बैठ रहा है। दूसरे वाले को चेक करते हैं, टेन की power four as it is present है यहाँ पर, इसका डिफ्रेंशिएशन करेंगे तो फोर बाहर आएगा, तो ये देखिए टू इंटू टू मिलके फोर हो रहा है, प्रेजेंट है। साइन की पावर फोर कन्वर्ट हो जाएगा साइन की पावर थ्री एक्स के अंदर, साइन थ्री एक्स का डिफ्रेंशिएशन कॉस थ्री एक्स वो भी प्रेजेंट है, और साथ में कॉस थ्री एक्स का जब डिफ्रेंशिएशन करेंगे तो थ्री आएगा और वो थ्री भी प्रेजेंट है। That means ये इसी चीज का डिफ्रेंशिएशन है, जो हम सोच रहे थे वो बिल्कुल एकदम सही है। अब देखिए जब INTEGRATION और डिफरेंशिएशन दोनों हो जाते हैं तो आपको कुछ नहीं करना होता है, सीधा इसके अंदर लिमिट पुट कर दो, वन बाई टू तो बाहर रहेगा ही, ten to the power four x into sine to the power four three x के अंदर आपको वैल्यूज पुट करनी है, कहाँ से लेकर के कहाँ तक, पाई पाई सिक्स से लेकर के पाई पाई थ्री तक। तो देखिए जब आप पाई पाई थ्री पुट करेंगे तो यहाँ पर साइन पाई बनेगा और पहली टर्म तो आपकी जीरो हो जाएगी, ठीक है ना, ये टर्म जो भी आएगी, लेकिन साथ में क्योंकि ये साइन पाई बनेगा तो साइन पाई की value zero, pi pi six जब पुट करेंगे तो देखिए कोई सी भी टर्म जीरो नहीं होगी, पाई पाई सिक्स पुट करेंगे तो ये बनेगा आपका कितना, ये बनेगा आपका माइनस साइन के साथ में टेन थर्टी, टेन थर्टी की वैल्यू होती है रूट थ्री, तो रूट थ्री की पावर फोर करेंगे तो आपको मिलेगा यहाँ से वन बाई नाइन, और ये बनेगा साइन नाइन्टी, साइन नाइन्टी की वैल्यू वन होती है, सो that is one. और इसको अगर हम कैलकुलेट करें तो हमारा आंसर आ रहा है one minus one by eighteen, और यही हमारा आंसर है जो कि हमें पहले ऑप्शन में दिया गया है। क्लियर है बच्चों? चलिए आगे बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, और नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है देखिए, नेक्स्ट क्वेश्चन के अंदर आपको क्वेश्चन नंबर थ्री के अंदर क्या पूछा गया है, क्वेश्चन नंबर थ्री के अंदर एक INTEGRATION है माइनस ए से plus a one plus e to the power sine x, one upon one plus e to the power sine x d x. तो देखिए जब भी हमारे सामने ये लिमिट आती है तो हम सबसे पहले ऑड इवन वाली प्रॉपर्टी के बारे में चेक करते हैं, लेकिन हमें यहाँ पर दिखाई दे रहा है कि ये जो फंक्शन है ये ऑड और इवन नहीं है, क्योंकि ई की पावर में है और वहां से माइनस साइन बाहर नहीं आ पाएगा जब तक साथ में कोई दूसरी टर्म प्रेजेंट नहीं है। आ सकता है लेकिन कोई साथ में दूसरी टर्म प्रेजेंट होनी चाहिए। इसका मतलब हमारी ऑड इवन वाली प्रॉपर्टी तो यहाँ पर नहीं लग पाएगी। तो सबसे इसके बाद में सबसे बड़ा ब्रह्मास्त्र हमारे साथ में एक ही होता है, that is Kings rule. और किंग्स रूल इसमें लगाते हैं तो देखते हैं कितना आएगा। I will be equal to integration of minus pi pi two से पाई पाई टू, इसको हमने आई मान लिया, one upon one plus. King's rule में क्या करते हैं, अपर लिमिट और लोअर लिमिट को ऐड करते हैं, तो दोनों को ऐड करेंगे तो आएगा जीरो, और माइनस जो वेरिएबल है उसको सब्स्टिट्यूट करते हैं तो आ जाएगा माइनस एक्स। जब ई की साइन की ऑफ माइनस एक्स की बात करेंगे तो ये बनेगा e of minus sine x.
इसको हम सॉल्व कर लें अगर, तो देखिए ये ऊपर आ जाएगा e to the power sine x, यहाँ पर नीचे भी आ जाएगा e to the power sine x और प्लस यहाँ वन हो जाएगा और INTEGRATION एज it is. अब देखिए अगर हम इसको नाम दे दें इक्वेशन नंबर वन और इसको नाम दे दें इक्वेशन नंबर टू, तो दोनों ही आई की ही वैल्यू है। तो यहाँ से देखिए टू आई की वैल्यू कितनी आएगी, दोनों को ऐड कर दिया तो ऊपर पहले वाले में वन है और दूसरे वाले में e to the power sine x, और डिनोमिनेटर दोनों का सेम है, that is e to the power sine x plus one. इसको इंटीग्रेट करेंगे तो इससे ये कट जाएगा और यहाँ पर आ जाएगा सिंपल एक्स, और एक्स के अंदर जब आप अपनी लिमिट पुट करोगे माइनस पाई बाई टू से प्लस पाई बाई टू, क्योंकि हमने लिमिट कहीं भी चेंज नहीं की है, तो देखिए आपको आई की वैल्यू क्या मिलेगी, pi by two of minus pi by two और डिवाइड बाई टू। तो इसको सिंप्लीफाई करेंगे तो हमारा फाइनल आंसर आएगा पाई बाई टू। और ऐसा हमारा कौन सा ऑप्शन है, थर्ड ऑप्शन, जो कि सही आंसर है। क्लियर है? चलिए आगे बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, और नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर फोर। और क्वेश्चन नंबर फोर के अंदर देखिए हमसे क्या पूछा गया है। क्वेश्चन नंबर फोर के अंदर आपको एक INTEGRATION दिया है, I will be equal to zero से ten greatest integer x e to the power greatest integer x divide by e to the power x minus one d x, where greatest integer x denotes the greatest integer less than or equal to x, then the value of I is equal to। देखिए हमें इस i की वैल्यू निकालनी है और जब भी ग्रेटेस्ट इंटीजर वाला क्वेश्चन आता है तो हम क्या करते हैं, लिमिट को ब्रेक करते हैं। यहाँ पर भी यही करेंगे, जीरो से लेकर के वन तक इसको ब्रेक करेंगे, ठीक है। तो ये क्या बन जाएगा, ये बन जाएगा आपका ग्रेटेस्ट इंटीजर x zero बन जाएगा, तो पहला पार्ट तो जीरो हो जाएगा। फिर वन से लेकर के टू तक ब्रेक करेंगे तो ये बनेगा आपके पास में वन, और नीचे है e to the power x minus one, जो ऊपर आकर के हो जाएगा e to the power x minus two. E to the power x minus one तो ऊपर आकर के कितना बन जाएगा, x प्लस टू बन जाएगा, ठीक है ना, e to the power x plus two. ऐसे ही नेक्स्ट बात करेंगे जब टू से थ्री के बीच में, तो टू से थ्री के बीच में बाहर भी एक टू आएगा और ये फिर से बनेगा आपके सामने, ऊपर कितना आएगा, ऊपर टू आएगा और नीचे से x माइनस वन, अच्छा ये माइनस में हो जाएगा, तो यहाँ पर आपको बनेगा e to the power ऊपर टू नीचे वन, तो थ्री माइनस एक्स, और ऐसे ही आपका चलता रहेगा लास्ट तक। जब नाइन से टेन में अगर हम बात करेंगे तो बाहर आपके सामने एक नाइन आएगा ग्रेटेस्ट इंटीजर के, ऊपर बनेगा आपके सामने नाइन और एक नीचे से आएगा तो ये बनेगा e to the power ten minus x. तो ऐसा INTEGRATION हमें दिखाई देगा। अब देखिए हम बहुत सारे INTEGRATION है, तो देखिए यहाँ से कुछ सिमेट्रिसिटी बनेगी और जिससे हमें पता चल जाएगा कि आंसर क्या होगा। चलिए बात करते हैं।
पहला तो जीरो हो गया, इसको इंटीग्रेट किया तो एक बाहर माइनस साइन आएगा, तो माइनस साइन को हटाने के लिए हम क्या करें, लिमिट को चेंज कर देंगे, है ना। तो बाहर तो वन है और ऊपर है आपके सामने e to the power two minus x, और साथ में लिमिट को उल्टा रख दीजिए, इधर वन और इधर टू। उल्टा क्यों रख रहे हैं, क्योंकि INTEGRATION में एक माइनस साइन आएगा। ऐसे ही यहाँ पर बनेगा two time e to the power three minus x, और लिमिट को उल्टा रख दीजिए, टू ऊपर और थ्री नीचे, और ऐसे इसको चलाते रहिए। अब लिमिट पुट करते देखिए कितना आएगा। जब इसमें वन पुट करेंगे तो ये हो जाएगा ई, और यहाँ से आ जाएगा टू पुट करेंगे तो minus one plus two time. यहाँ पर कितना आएगा, जब देखिए टू पुट करोगे तो वापस ई, और थ्री जब पुट कर रहे हैं तो माइनस वन। ऐसे देखिए लास्ट वाले के अंदर हम बात करेंगे तो बाहर तो नाइन आएगा, जब आप इसके अंदर नाइन पुट करोगे तो ई, और जब टेन पुट करोगे तो वन। तो देखिए ई माइनस वन सभी में आ रहा है, और ई माइनस वन सब में आ रहा है तो ये कॉमन आ जाएगा और पीछे बचेगा one plus two plus three up to nine. और इसका जब सम करेंगे तो nine into ten by two that is forty five. तो आपका जो आंसर होगा that is nine into five forty five होता है। सो पहला आंसर जो है वो आपका सही आंसर है, ठीक है। तो ऐसे कभी भी घबराना नहीं है कि इतने सारे केस हो जाएंगे तो इनको इंटीग्रेट कैसे करेंगे, ठीक है। ज्यादा केस बन रहे हैं बट कुछ ना कुछ आपके सामने सिमेट्रिसिटी बनेगी क्वेश्चन में आगे जाके, जिसके थ्रू आप अपने क्वेश्चन को क्या करेंगे, सॉल्व कर पाएंगे। क्लियर है? चलिए आगे बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, और नेक्स्ट है हमारा क्वेश्चन नंबर फाइव। और क्वेश्चन नंबर फाइव में देखिए हमें क्या पूछा है। सबसे पहले तो देखते हैं कि फाइव में आपको दिया क्या गया है। क्वेश्चन नंबर फाइव के अंदर आपको एक INTEGRATION दिया गया है पाई पाई सिक्स से pi by three sine to the power alpha x divide by cos to the power alpha x plus sine to the power alpha x d x. और आपको इंटीग्रेट करके बताना है कि जो जी अल्फा है वो इनमें से कौन सा ऑप्शन सही होगा। तो चलिए बात करते हैं। अच्छा, ये आपके सामने इस जो ऑप्शंस दिए गए हैं, ठीक है ना, इसके बाद में जो है वो इनकी हिंदी दी गई है, तो आपको इनको नहीं देखना है, ठीक है ना। इसके बाद में जो भी है ये हिंदी का पार्ट है, इसके पहले जो है वो आपका कंप्लीट ऑप्शन है। क्लियर? चलिए अगर हम बात करें यहाँ पर इस INTEGRATION को, तो फिर से देखिए आपके सामने एक ऐसा INTEGRATION है जिसके अंदर एक टर्म ऊपर दो नीचे, ठीक है। और अगर हमें इसको इंटीग्रेट करना है तो सबसे पहला ध्यान वही किंग्स रूल लगाएं। तो अगर हम इसमें किंग्स रूल लगाते हैं तो जी अल्फा आपका बन जाता है कितना, pi by three plus pi by six, sixty plus thirty ninety, और साइन नाइन्टी माइनस थीटा आपका कन्वर्ट हो जाएगा कॉस के अंदर, तो ये बनेगा cos to the power alpha x. ऐसे ही ये बन जाएगा आपका sine to the power alpha x plus cos to the power alpha x, ठीक है ना। ये INTEGRATION आपका ऐसा बन जाएगा। अगर हम इन दोनों को ऐड कर दें तो हमें मिलेगा जी ऑफ अल्फा की वैल्यू। देखिए दोनों के अंदर डिनोमिनेटर में सेम आएगा और ऊपर भी आ जाएगा sine to the power alpha x plus cos to the power four alpha x, और वो कट जाएगा फिर से। सो वन इंटू डी एक्स और नीचे आएगा पाई पाई सिक्स और इधर आ जाएगा पाई पाई थ्री।
इसको इंटीग्रेट किया तो x और लिमिट पुट की तो आपको मिलेगा 60 minus thirty that is again thirty, so that is pi by six. तो जी अल्फा पाई बाई सिक्स के इक्वल है। तो देखिए y equal to pi by six जो भी होती है आपके सामने लाइन, ठीक है ना, वो क्या है, वो आपके सामने y axis के x axis के पैरेलल एक लाइन होती है। तो क्या ये स्ट्रिक्टली इंक्रीजिंग डिक्रीजिंग होती है? तो बिल्कुल नहीं है। स्ट्रिक्टली डिक्रीजिंग का मतलब होता है ग्राफ आपका हमेशा घटता रहना चाहिए, तो नहीं है। पॉइंट ऑफ इन्फ्लेक्शन इसमें कहीं दिखाई नहीं दे रहा है, कहीं पर भी अपनी कॉन्केविटी चेंज नहीं कर रहा है। G alpha is an even function, तो ये बात सही है क्योंकि ये इवन फंक्शन होगा, जो वैल्यू इसके अंदर वन पे आएगी वही वैल्यू माइनस वन पे आएगी, ठीक है। तो तीसरा ऑप्शन आपका सही है। और चौथा ऑप्शन है कि ये स्ट्रिक्टली इंक्रीजिंग है, तो वो भी नहीं है, हमें दिखाई दे रहा है। वैसे भी तीसरा सही हो गया है, तो चौथे के सही होने के चांसेस बहुत कम है। क्लियर? चलिए आगे बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, और नेक्स्ट है हमारा क्वेश्चन नंबर सिक्स। और क्वेश्चन नंबर सिक्स में देखिए हमें क्या पूछा गया है। क्वेश्चन नंबर सिक्स के अंदर आपको एक फंक्शन दिया गया है एफ आर से R be defined as f of x will be equal to e to the power minus x sin x। एक दूसरा फंक्शन है f zero से वन, इसकी डोमेन है और रेंज है, कोडोमेन है R। Is a differentiable function such that f of x will be equal to this। तो देखिए सबसे पहले तो वहां से हमें क्या मिलेगा, वहां से हमें मिलेगा f dash x will be equal to, क्योंकि वो डिफरेंशिएबल फंक्शन है तो आप लेमनीज से उसका डिफरेंशिएशन कर सकते हो, तो वो हो जाएगा f dash x will be equal to f x, और x उसमें पुट कर दिया और x का डिफरेंशिएशन करेंगे तो कितना आ जाएगा वन। तो ये f डैश एक्स की वैल्यू है। Then the value of this integration, तो हमें इस इंटीग्रेशन को बताना है कि ये कहाँ लाई कर रहा है। सो, चलिए बात करते हैं। देखिए एफ डैश एक्स की जगह पर हम ये वैल्यू पुट कर सकते हैं एफ एक्स, तो ये जो इंटीग्रेशन है ये हमारा कुछ ऐसा बन जाएगा जीरो से one f of x plus f of x, so there will be two time f of x और इंटू ई की power x. F of x हमें दिया गया है और वो क्या है, वो e to the power minus x into sine x. तो इसको अगर हम पुट कर दें यहाँ पर तो ये बनेगा जीरो से one e to the power minus x से e to the power x cut जाएगा, तो ये हो जाएगा two time sine x into d x. अब देखिए अगर हमें इसको इंटीग्रेट करना है तो इसको कैसे करेंगे, साइन एक्स का इंटीग्रेशन क्या होता है, साइन एक्स का इंटीग्रेशन होता है आपका क्या, minus cos x. So minus cos x और बाहर टू है वो रहेगा, और इसमें लिमिट पुट करनी है आपको जीरो से लेकर के वन तक। क्लियर है? तो यहां से जब इसकी लिमिट पुट करेंगे तो आपको मिलेगा, जब वन पुट करेंगे तो माइनस टू कॉस वन, और जब जीरो पुट करेंगे तो प्लस टू मिलेगा, तो उसको बाहर निकाल लिया टू को, तो ये बनेगा one minus cos of one.
अब ये तो आपने इसको सॉल्व कर लिया अपने क्वेश्चन को, लेकिन आपको ऐसे ऑप्शंस नहीं दिए गए हैं। आपको ये बोला गया है कि इसके जो INTEGRATION की वैल्यू होगी वो इनमें से कौन से इंटरवल के इक्वल होगी, और ऑलमोस्ट देखिए सारे इक्वल इंटरवल्स आपको दिए गए हैं। तो देखिए कैसे करेंगे ऐसे क्वेश्चनों को। ऐसे क्वेश्चनों को करेंगे हम कॉस वन के एक्सपेंशन से, क्योंकि आपको अगर ऑलमोस्ट वैल्यू चाहिए तो वो एक्सपेंशन ही दे सकता है। अब उसको हम कैसे देखेंगे कि छोटा नंबर क्या होगा और बड़ा क्या होगा। तो देखिए आपके सामने हर ऑप्शन के अंदर एक वैल्यू आ रही है, that is 360, ठीक है। तो इस 360 को देखते हुए अगर हम इसके एक्सपेंशन के अंदर अगर हम बात करें तो 1 तो है ही आपके सामने, माइनस कॉस 1 होता है आपके सामने 1, उसके बाद में x square upon factorial 2, so ये हो जाएगा आपके सामने 1 डिवाइड बाई 2, वो उधर माइनस का आता है लेकिन इसके बाहर माइनस साइन है तो प्लस आ जाएगा, and plus 1 upon factorial 4, so that will be 24, और ऐसे चलता रहेगा। अब हमें इसमें कहाँ तक जाना है, ठीक है, 4 के बाद में आपके सामने सीधा 6 आएगा, ठीक है। तो आपको इसमें यहीं पर रुक जाना है जितना हमने किया है। क्यों? क्योंकि देखिए अगर हम इसके अंदर 120 तक, अ, 720 तक चले गए तो आगे वाले में तो फिर हमें ए-, 8 फैक्टोरियल तक जाना पड़ेगा, वैसा हमें ऑप्शन ही नहीं है। तो हम ऐसा करेंगे कि ये जो वैल्यू है और इसको अगर मैं आई नाम दे दूं, ठीक है, तो इस ये आई जो होगा इससे तो बड़ा होगा क्योंकि हमने अभी पूरा नहीं लिखा, ठीक है, और साथ में, अ, इसके आगे जो टर्म है, क्योंकि यहाँ पर हमने, अ, अच्छा ये वाली टर्म इसमें से सब्ट्रैक्ट होगी, ठीक है ना, यहाँ पर क्योंकि ऑल्टरनेट प्लस माइनस आते हैं, ठीक है। आगे वाली टर्म के अंदर हम ऐड कर रहे हैं टर्म, ठीक है, और, अ, टर्म को ऐड कर रहे हैं तो उससे ये टर्म आपके सामने क्या हो जाएगी, कम हो जाएगी। तो चीज तो यही होगी, बस उसमें एक टर्म हम ज्यादा लिख देंगे, minus one plus one by two minus one upon twenty four and plus one upon seven twenty. इन दोनों नंबर्स को सिंप्लीफाई कर लीजिए। आपके सामने ये जो पहले वाला जो नंबर है इसको आफ्टर सिंप्लीफिकेशन जब आप इसका बेस 360 करोगे डिनोमिनेटर तो आपको मिलेगा 330 अपॉन 360, और दूसरे वाले जो नंबर को जब सिंप्लीफाई करोगे तो आपको मिलेगा 331 अपॉन 360। तो इस तरीके से जो आपका पहला ऑप्शन है वो यहाँ पर क्या हो जाएगा, सही हो जाएगा। अब हमें कैसे पता चलेगा कि आई इससे ज्यादा है और इससे कम है, क्योंकि देखिए इसके बाद में जो टर्म आएगी ना वो पॉजिटिव में आएगी, इसका मतलब वो टर्म इसके अंदर ऐड होगी, और ऐड होगी तो इसका मतलब ये हो गया कि आई की जो वैल्यू होगी, ठीक है ना, इससे तो ज्यादा होगी ना जब वो टर्म उसमें ऐड हो जाएगी, और इसके अंदर क्या होगा, इसके बाद वाली टर्म इसमें से सब्ट्रैक्ट होगी 720 में से, और 720 में से सब्ट्रैक्ट जब होगी तो वो टर्म क्या हो जाएगी भाई, ये जो वैल्यू आ रही है कम से कम इससे कुछ तो कम आएगी ना जब वो वैल्यू सब्ट्रैक्ट हो जाएगी, ठीक है। इसलिए आई जो होगा आपका इन दोनों नंबर्स के बीच में लाई करेगा। हाँ, 360 की जगह पे अगर हमें छोटा नंबर दिया हुआ होता तो हो सकता है कि हम यहाँ तक चेक करते और इधर हम इधर तीन टर्म तक चेक कर लेते वन बाई टू तक, ठीक है। या हो सकता है कि इससे बड़ा अगर हमें दिया हुआ होता तो फिर हम और आगे तक जाते, फिर 8 फैक्टोरियल तक जाते, लेकिन हमेशा क्वेश्चन ऐसा ही पूछा जाएगा जो कैलकुलेटेबल हो रहेगा आपका। क्लियर है? चलिए आगे बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, और नेक्स्ट है हमारा क्वेश्चन नंबर सेवन। देखिए हमें क्या दिया गया है इसमें। क्वेश्चन नंबर सेवन के अंदर आपको एक INTEGRATION दिया गया है जी एक्स और that is zero से x f t d t, where f is the continuous function in zero to three. देखिए आपके सामने इस टाइप के बहुत क्वेश्चन आ रहे हैं जिसके अंदर वेरिएबल टाइप में लिमिट होती है और ज्यादातर जगह पर हम यहाँ पर क्या करते हैं, लेमनीज अप्लाई करते हैं। इस समय बहुत सारे क्वेश्चंस आ रहे हैं, तो ये फॉर्मूला आपको अच्छे से आना चाहिए डिफरेंशिएशन वाला। चलिए बात करते हैं, where f is a continuous function in zero to three such that one by three से वन के बीच में अगर एफ टी है तो टी आपका जीरो से वन है, और जीरो से वन बाई टू है अगर एफ टी तो आपके सामने टी वन से थ्री के बीच में है। Then the largest possible interval in which G three lies in. तो देखिए जी थ्री हमारे पास में लार्जेस्ट इंटरवल जी थ्री का क्या होगा, क्योंकि जी थ्री इसका INTEGRATION है किसका, जीरो से x f t d t का, ठीक है। तो इसके अंदर अगर मैं थ्री पुट कर दूं तो ये इधर आएगा आपके सामने जीरो से three f t d t, और इधर मान लेते हैं कि ये इससे छोटा है जीरो से three f t d t. अब आप कहेंगे सर आप तो दोनों जगह पर सेम ही लिखा है, तो इससे बड़ा और इससे छोटा कैसे हो गया, तो अभी तो हमने ये लिखा है, ठीक है। अब देखिए हमें इसकी लिमिट दी गई है, ठीक है। तो जीरो से three f t d t को जब मैं इंटीग्रेट करूंगा, ठीक है, तो उधर मैं लोअर लिमिट लूंगा, इधर मैं अपर लिमिट लूंगा। तो देखते हैं पहले के पहला केस, जब t zero से वन है तो लोअर लिमिट कितनी है आपकी, जब t को मैं जीरो से वन पहला केस अगर लेता हूं, जीरो से वन वाला केस, तो इसकी लोअर लिमिट एफ टी कहां से कहां तक है, ये कम से कम कितना आएगा one by three into d t plus दूसरा वाला देखेंगे बाद में g of three, upper limit कितनी है आपकी जीरो से वन के अंदर, तो जीरो से वन के अंदर आपकी अपर लिमिट कितनी आ रही है, वन आ रही है, so one into d t and plus दूसरा INTEGRATION. ऐसे देखिए आपको दिया हुआ है आगे वन से थ्री तक INTEGRATION जब करोगे तो आपका जो फंक्शन है वो ये वाला है, तो इसमें लोअर लिमिट कितनी है, इसमें लोअर लिमिट है zero, so zero into d t greater than और इक्वल टू वन से थ्री के अंदर इसकी अपर लिमिट कितनी है दूसरे वाले की, that is one by two into d t. इसको सॉल्व कर लीजिए, ठीक है। इधर जो आएगी वो आपकी लोअर लिमिट आएगी और इधर जो आएगी वो आपकी अपर लिमिट आएगी। INTEGRATION कर सकते हैं आप बहुत easily. One by three constant term है तो INTEGRATION टी होगा और वैल्यू पुट करेंगे तो वन ही आएगा, तो इधर से तो आएगा वन बाई थ्री, ये तो जीरो ही हो जाएगा, will be greater than और इक्वल टू जी थ्री, और इधर क्या आएगा देखिए जीरो से वन में इंटीग्रेट करेंगे तो वन आएगा, that will be one and plus इसको करेंगे तो टी बाई टू आएगा और लिमिट पुट करेंगे थ्री माइनस वन तो टू आ जाएगा, सो टू बाई टू ये भी कितना हो जाएगा वन। तो आपकी जो अपर लिमिट आएगी वो तो टू आएगी और लोअर लिमिट कितनी आएगी वन बाई थ्री। और ऐसा हमारा कौन सा ऑप्शन है, फोर्थ ऑप्शन, जो कि हमारा सही आंसर है, ठीक है। तो इस तरीके से आपको इन क्वेश्चनों को डील करना है।
चलिए आगे बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, और नेक्स्ट है हमारा क्वेश्चन नंबर 8। और क्वेश्चन नंबर 8 में देखिए हमें क्या पूछा है। क्वेश्चन नंबर 8 में आपको दिया है कि द इंटीग्रल समाकलन वन से two e to the power x into x to the power x two plus log x d x किसके इक्वल होगा। बेस ई दिया है, that means ये एल एन एक्स है आपका। क्लियर है? तो अगर हम देखें, ध्यान से देखिए, तो ये किस चीज का डिफरेंशिएशन, ये डिफरेंशिएशन लग रहा है मेरे को, देखते हैं है या नहीं। तो e की पावर x का जो डिफरेंशिएशन होता है वो e की पावर x, और उस केस में x की पावर x को मैंने एज it is रखा। फिर मैंने x की पावर x का डिफरेंशिएशन किया तो e की पावर x और x की पावर x का डिफरेंशिएशन क्या होता है, ठीक है, तो x की power x as it is आता है पहले तो, और फिर इसके अंदर इसका डिफरेंशिएशन होता है। एक बार आप इसको आ, कैसे करते हैं डिफरेंशिएशन, या तो इसको y मान के करें, नहीं तो एक सिंपल सा तरीका होता है, एक बार पावर को कांस्टेंट माने, एक बार वेरिएबल को कांस्टेंट माने, ठीक है। तो देखिए जब आप पावर को कांस्टेंट मानेंगे, ठीक है, तो उस केस में इसका इंटीग्रेशन कितना आएगा। अच्छा, उस केस में फिर आपको ये x की पावर x लिखने की जरूरत नहीं है, ठीक है ना। जब ये फॉर्मूला आप लगा रहे हो, ठीक है, तो आपको x की पावर x लिखने की जरूरत नहीं, ऑटोमेटिक आ जाता है, ठीक है। नहीं तो आप अलग से निकाल के देखें, इसका डिफरेंशिएशन का फॉर्मूला भी काफी सारे बच्चे याद रखते हैं, वन प्लस लॉग एक्स आता है, लेकिन कैसे याद रखने की जरूरत नहीं है। अगर मैं पावर को कांस्टेंट मानूंगा तो x बाहर आ जाएगा और ये बन जाएगा आपके सामने x की power x minus one. Clear है? इसके बाद में आ, दूसरी चीज, आ, जब मैं आ, पावर को वेरिएबल मानूंगा, बेस को कांस्टेंट मानूंगा, तो ये बनेगा x की पावर x इंटू बेस, क्योंकि इस बार कांस्टेंट है तो ln x, तो ये इसका क्या हो जाएगा डिफरेंशिएशन। इसमें ये देखिए, ये भी x की पावर x बन गया, ये भी x की पावर x, e की पावर x, इस पूरे को बाहर निकाला, e की power x into x to the power x, तो देखिए एक वन यहाँ से आएगा, एक वन आपका यहाँ से आएगा, प्लस एल एन एक्स। हमें कुछ ऐसा ही दिया हुआ है, e की power x into x to the power x into two plus l n x, log x या एल एन एक्स, ठीक है। तो देखिए जब भी मैंने कहा कि जब भी दो टर्म का एडिशन आता है तो आपको पहली चीज हमेशा यही थिंकिंग लगानी है कि ये किसी चीज का डिफरेंशिएशन तो नहीं है। तो ये बिल्कुल डिफरेंशिएशन है, और ये किस चीज का डिफरेंशिएशन है आपका, that will be d by d x of e की power x into x to the power x. इसको आपको इंटीग्रेट करना है तो आपको कुछ भी करने की जरूरत नहीं है, सीधी लिमिट पुट करें, कहां से कहां, वन से लेकर के टू तक। टू पुट करेंगे तो आएगा ई स्क्वायर इंटू फोर, और जब वन पुट करेंगे तो आएगा माइनस ई, तो ई बाहर आ जाएगा और आपका आंसर आ जाएगा फोर ई माइनस वन। और ऐसा हमें कौन सा ऑप्शन दिया गया है, ऐसा हमें पहला ऑप्शन दिया गया है। क्लियर है बच्चों? बहुत ही लॉजिकल क्वेश्चन था। हाँ, जब भी आ, दो टर्म का सम आता है तो हमें पहली थिंकिंग किस पे लगानी है, डिफरेंशिएशन पे। चलिए आगे बात करते हैं next question, that is question number nine. और देखिए क्या दिया है क्वेश्चन नंबर नाइन में।
क्वेश्चन नंबर नाइन के अंदर आपको बोला गया है कि for x will be greater than zero, f of x will be equal to this, then find f of e plus f of one by e। तो देखिए कैसे करेंगे। F ऑफ ई की अगर हम बात करें तो f of ई के लिए ये सिंपल ये INTEGRATION बन जाएगा, f of e will be equal to one से e l n e divide by l n t divide by one plus t into d t, ठीक है, that will be the equation number one. अब दूसरा मैं f of one by e की अगर बात करूं तो f of one by e कितना हो जाएगा, f of one by e हो जाएगा मेरा वन से वन बाई ई और साथ में ये बन जाएगा log l n t divide by one plus t into d t. भाई x तो सिर्फ लिमिट में है ना, तो लिमिट में आपका अप्लाई हो जाएगा। अब देखिए दो INTEGRATION है, दोनों की लिमिट अलग अलग है, तो जब भी ऐसा होता है तो हम क्या सोचते हैं कि हम इसकी लिमिट को सेम कर लें, और लिमिट को सेम कैसे करेंगे, तो t को हमने रिप्लेस कर दिया वन बाई पी से, तो dt कितना हो जाएगा minus one upon p square into d p. तो देखिए आपकी लिमिट चेंज हो जाएगी। जब इसके अंदर आप वन पुट करेंगे, ठीक है, तो ये वन ही आएगा, ठीक है, और जब इसमें आप t की जगह वन बाई ई पुट करेंगे तो ये कितना आ, आ जाएगा, वो आपका जब वन पुट करेंगे तो वन आएगा, t की वैल्यू वन होगी तो p भी वन होगा, जब t की वैल्यू वन बाई ई होगी तो p आपका कितना हो जाएगा, e हो जाएगा, ठीक है, तो लिमिट सेम हो गई। अब देखते हैं हम इसको कन्वर्जन करके यहाँ पर क्या आ रहा है। T की जगह देखिए वन बाई पी पुट करेंगे तो p की पावर माइनस वन, तो बाहर एक माइनस साइन आ जाएगा और ये वापस बन जाएगा लॉग p divide by नीचे कितना आएगा देखिए, नीचे जब आप पुट करेंगे तो आएगा one p plus one divide by p, क्योंकि हमने t की जगह पे पुट किया है, so p one divide by p, और साथ में कितना आ रहा है मेरे पास में, साथ में वन बाई पी का डिफ्रेंशिएशन आ रहा है, so that will be minus one upon p square into d p. तो ये INTEGRATION मेरे सामने आ चुका है। अब चलिए आगे बात करते हैं, तो माइनस माइनस ये प्लस हो जाएगा और वेरिएबल को वापस चेंज कर दीजिए, टी में ले आइए, तो वापस आपका ये INTEGRATION बनेगा। देखिए यहाँ से एक पी कट जाएगा लेकिन एक पी बच जाएगा, तो ये बनेगा इस बार आपका L N of P divide by one plus P into P into D P, और पी को जैसे मैंने कहा आप टी से रिप्लेस कर सकते हो, तो ये इक्वेशन होगी आपकी इक्वेशन नंबर टू। पहली और दूसरी इक्वेशन को आप ऐड करें, ये आपका क्या था, f of one by e था ना, f of one by e. तो इन दोनों के सम को अगर मैं नाम दे दूं एक, that is कोई भी कांस्टेंट सी, तो सी की वैल्यू देखिए क्या आएगी। इन दोनों को ऐड करूंगा तो देखिए एलसीएम, इसमें भी पी को टी से रिप्लेस कर दीजिए तो ये एलसीएम आ जाएगा one plus t into t, और साथ में ऊपर से आपके सामने एल एन टी कॉमन आ जाएगा, ठीक है। लेकिन देखिए उसके अंदर एक टी नहीं है तो इसके अंदर एक टी बच जाएगा और यहाँ पर आपके सामने वन आ जाएगा, so that is t plus one हो जाएगा। तो देखिए कितना आ जाएगा, इससे ये कैंसिल आउट हो जाएगा और आपके सामने सिंपल ये INTEGRATION बन जाएगा वन से लेकर के e L N t divide by t into d t. और ये किसकी वैल्यू है, ये टू आई की वैल्यू है। इसको आप इजीली इंटीग्रेट कर सकते हो, ठीक है ना। लॉग टी को मैंने अल्फा माना तो one upon d t into वो आपके सामने one upon t into d t alpha d alpha बन जाएगा, तो ये बन जाएगा अल्फा इंटू डी अल्फा। जब ये वन होगा तो ये जीरो होगा, जब लॉग टी को मैं ई लूंगा तो इसकी वैल्यू कितनी आ जाएगी, वन आ जाएगी। इसको जब हम इंटीग्रेट करेंगे तो आपको यहाँ से मिलेगा अल्फा का INTEGRATION कितना हो जाएगा, अल्फा स्क्वायर बाई टू, और इसके अंदर आपको वैल्यूज पुट करनी है कहाँ से कहाँ तक, जीरो से लेके वन तक। तो जीरो से लेके वन तक, अच्छा ये टू आई नहीं, ये सी ही है हमारा, ठीक है ना, जो INTEGRATION है वही चल रहा है, दोनों का सम जो है, ठीक है ना, क्योंकि दोनों को ऐड होने के बाद में ही हमारे पास में सी आया था। तो जब आप इसमें लिमिट पुट करेंगे यहाँ पे तो यहाँ से आपको वैल्यू मिलेगी one by two minus zero, that is one by two. तो इन दोनों का जो सम आएगा हमारे सामने वो कितना आएगा, वन बाई टू। इस तरीके से हम इसको सॉल्व करेंगे। सो, चलिए आगे बात करते हैं next question, that is question number ten. और क्वेश्चन नंबर टेन के अंदर देखिए हमें क्या दिया है। क्वेश्चन नंबर टेन में आपको दिया गया है कि let f of x will be equal to this be a differentiable function for all x belong to real number, then f x equal to, तो एफ एक्स की वैल्यू क्या होगी। तो चलिए देखते हैं। अगेन देखिए लेमनीज का दिख रहा है, तो सबसे पहले इसको डिफ्रेंशिएट किया तो हमें मिला f dash x will be equal to e की power x into f of x plus इसका डिफ्रेंशिएशन ई की पावर एक्स ही होगा एक्स के रेस्पेक्ट में, सो that is. अब हमें इसको सॉल्व करके एफ एक्स निकालना है। तो ये देखिए एक डिफरेंशियल इक्वेशन है, ठीक है। तो कैसे करेंगे, इसको माना dy by D x, इसको इधर ले आए, माइनस ई की पावर एक्स इंटू वाई और will be equal to e to the power x. तो ये देखिए कि <laughs> कैसी डिफरेंशियल इक्वेशन है, लीनियर डिफरेंशियल इक्वेशन। तो इसका इंटीग्रेटिंग फैक्टर क्या होगा, e की पावर माइनस ई की power x into d x. इसको इंटीग्रेट करेंगे तो आएगा e की पावर माइनस ई एक्स, ठीक है। अब देखते हैं ऐसा कौन सा ऑप्शन है आपके सामने। तो ऐसा है आपके सामने dy by option नहीं, अभी आ, हमें y को इससे इंटीग्रेटिंग फैक्टर से मल्टीप्लाई करना होगा, that is e to the power minus of e x will be equal to right hand side में e की power minus e x into e x into d x, और इसको अभी हमें इंटीग्रेट करना है। तो देखिए वापस हमने e की पावर x को t माना तो ये बना e की पावर माइनस टी और ये बन जाएगा पूरा dt। तो e की पावर माइनस टी का डिफ्रेंशिएशन होगा माइनस ई की पावर t और t को वापस पुट कर दिया e की पावर x plus c। तो ये आ गया आपका इसका INTEGRATION। अब यहाँ से c निकालते हैं तो देखिए अगर मैं इसमें x की वैल्यू जीरो पुट करूंगा तो देखिए y कितना आ रहा है, तो x equal to zero put करने से ये तो INTEGRATION जीरो हो जाएगा, बट यहाँ से वैल्यू आएगी that will be y will be equal to one. और ये वैल्यूज देखिए जब मैं यहाँ पुट करूंगा तो ये बनेगा आपका one upon e will be equal to ये minus one upon e plus c. तो यहाँ से c की वैल्यू आ जाएगी आपकी टू अपॉन ई। सी की वैल्यू ये पुट कर दीजिए और इसको सिंप्लीफाई कीजिए, देखिए कितना आ रहा है। इसको सिंप्लीफाई करने के लिए मैं इस टर्म से पूरे एक्सप्रेशन को डिवाइड कर देता हूं ताकि y एक साइड में रह जाए। तो y will be equal to, यहाँ पर भी वो फैक्टर पूरा है तो ये कट के हो जाएगा minus one plus c, c की वैल्यू है टू बाई ई, और देखिए इससे जब डिवाइड करूंगा तो ये टर्म ऊपर आकर के क्या हो जाएगी, पॉजिटिव हो जाएगी, that is e to the power e x. तो ऐसा जो भी ऑप्शन है आपके सामने यही एफ ऑफ एक्स है, two upon, two into e to the power e x minus one और साथ में माइनस वन। इस टाइप का जो ऑप्शन है वो आपका सही आंसर है, ठीक है। तो ऐसा कौन सा ऑप्शन है, ऐसा ऑप्शन है हमारा पहला। इसके अंदर ये जो माइनस वन है, ठीक है ना, ये इसके अंदर एक साथ नीचे आएगा ना, यहाँ पर इसके पूरे के e की पावर x माइनस वन के फॉर्मेट में रहेगा, ठीक है ना, ऊपर नहीं होगा, वो ई एक्स माइनस वन है ना, साथ में x में से माइनस वन नहीं हो रहा है, पूरे e की पावर x में से वो क्या हो रहा है, माइनस वन हो रहा है। क्लियर है बच्चों? तो इसका पहला ऑप्शन आपका सही है। चलिए आगे बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। नेक्स्ट है हमारा क्वेश्चन नंबर इलेवन, और देखिए क्या पूछा है इलेवन में। इलेवन में आपको दिया गया है कि the value of this integration, इसकी INTEGRATION की वैल्यू क्या होगी अगर हमारे सामने ये लिमिट दी गई है तो। तो देखिए माइनस वन से वन में इंटीग्रेट करना है, तो देखिए माइनस वन से वन में ग्रेटेस्ट इंटीजर दो पार्ट में ब्रेक होगा, एक माइनस वन से जीरो में एक्स स्क्वायर तो एक्स स्क्वायर ही रहेगा, और ये हो जाएगा आपका माइनस वन, तो ये बन जाएगा e x square by e. साथ में जीरो से वन में ग्रेटेस्ट इंटीजर आपका कितना हो जाएगा, जीरो से वन में ग्रेटेस्ट इंटीजर हो जाएगा आपका जीरो, तो जो वन हो जाएगा तो वहां पर ये बन जाएगा एक्स स्क्वायर। इन दोनों को इंटीग्रेट कर दीजिए, बस यही आपका आंसर है। तो पहले वाले पार्ट का आंसर आएगा x cube upon three, zero से माइनस वन, साथ में one upon e minus one से जीरो, और plus x cube upon three, इसमें पुट करना है आपको वन से जीरो। तो देखिए पहले वाले पार्ट में कितना आएगा, one by e zero minus of minus one हो जाएगा प्लस वन बाई थ्री, और प्लस यहाँ पर हो जाएगा one by three minus zero. तो आपका आंसर आएगा one upon three e plus one upon three.
तो एलसीएम लेंगे तो थ्री टाइम ई एलसीएम आएगा, ऊपर वन प्लस ई बच जाएगा। तो ऐसा कौन सा ऑप्शन है? ऐसा थर्ड ऑप्शन है जो कि हमारा सही आंसर है। क्लियर है? ये तो सिंपल क्वेश्चन था बिल्कुल। देखिए ये भी सिंपल क्वेश्चन भी मेंस में ही आए हुए हैं, ठीक है ना, ऐसा नहीं कि ये क्वेश्चन कहीं और से उठा करके लाए हैं, ठीक है, सब ये JEE Main में पूछे गए क्वेश्चन से आपके लास्ट थ्री अटेम्प्ट्स में। चलिए आगे बात करते हैं क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व। क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व में देखिए क्या करना है। आपको दिया गया है कि x square plus b x plus c एक क्वाड्रेटिक पॉलिनोमियल है with real coefficients, b and c real है, ये INTEGRATION वन है, तो p x remainder, p x leaves remainder five when it is divided by x minus two, तो इसकी वैल्यू क्या होगी। तो चलिए पहले इंटीग्रेट कर लेते हैं। तो INTEGRATION से ये आएगा x cube by three plus b x square by two plus c x, और इसको जब आप जीरो से वन में इंटीग्रेट करेंगे तो इसकी वैल्यू कितनी दे रखी है आपको, that is equal to one. तो देखिए यहाँ से कितना मिल रहा है, यहाँ से आपको मिलेगा one by three plus b by two plus c will be equal to one. ये है आपकी इक्वेशन नंबर वन। ऐसे इक्वेशन नंबर टू निकालनी है हमें। इक्वेशन नंबर टू क्या है कि जब x minus two से डिवाइड कर रहे हैं तो रिमाइंडर फाइव आ रहा है, तो x minus two से रिमाइंडर कैसे निकालते हैं, इसमें टू पुट करके, तो इसमें टू पुट करेंगे तो आएगा four plus two b plus c, और इसकी वैल्यू आपको कितनी दी गई है, five. That is the equation number two. Equation number one में से टू को सब्ट्रैक्ट कर दें या टू में से वन को सब्ट्रैक्ट कर दें, एक ही बात है। तो टू में से वन को सब्ट्रैक्ट कर दें, टू माइनस वन, तो देखिए कितना आएगा, सी से सी कट जाएगा, four minus one by three, so four minus one by three, two b minus b by two, that is three b by two, और साथ में आएगा इधर आपके सामने फाइव है, so five minus one there will be equal to four, ये आ जाएगा। सो यहाँ से फोर से फोर कट जाएगा, सो थ्री बी की वैल्यू आ जाएगी आपके सामने टू बाई थ्री, सो बी की वैल्यू आ जाएगी टू अपॉन नाइन। बी की वैल्यू टू अपॉन नाइन अगर मैं कहीं पुट करता हूँ, या ये कहूँ कि नाइन बी की वैल्यू टू आ रही है, तो अब मेरे को सी निकालना है, तो मैं अगर इस इक्वेशन में पुट कर देता हूँ, आ, किसी में भी पुट कर सकते हो, दूसरे वाले में अगर मैं पुट करता हूँ तो सी आ जाएगा five minus four one minus two time b, और बी की वैल्यू है मेरे पास में टू अपॉन नाइन। तो इसकी वैल्यू देखिए कितनी आ रही है, nine minus four, so there will be equal to five by nine. So nine c की वैल्यू कितनी आ रही है, that will be equal to five. और अगर इन दोनों को मैं ऐड कर दूं तो nine time b plus c कितना आ जाएगा मेरे पास, सेवन, और यही मेरा क्या है आंसर। तो सिंपल इक्वेशंस को सॉल्व करना था यहाँ पर, और इस तरीके से आपका इक्वेशन इजीली सॉल्व हो जाएगा। आगे बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। नेक्स्ट है हमारा क्वेश्चन नंबर थर्टीन, और क्वेश्चन नंबर थर्टीन देखिए फिर से आपका लेमनीज से, ठीक है, बहुत सारे क्वेश्चंस पूछे जा रहे हैं पिछले दिनों से लेमनीज के अंदर।
देखिए लिमिट कैलकुलेट करनी है तो अब जब यहाँ जीरो पुट करोगे तो अपर लिमिट और लोअर लिमिट सेम हो गई, तो ऊपर वाली टर्म आपकी जीरो की तरफ टेंड करेगी और नीचे वाली टर्म भी जीरो की तरफ टेंड कर रही है। तो ये जो होगा आपके सामने जीरो बाई जीरो फॉर्म है और इसकी लिमिट कैलकुलेट करने के लिए हमें क्या करना पड़ेगा, एल एच रूल का यूज कर सकते हैं। ऊपर का डिफ्रेंशिएशन ऊपर, नीचे का नीचे, ठीक है ना। यहाँ पर बहुत सारे बच्चे गलती कर देते हैं, you by we वाला फॉर्मूला लगा देते हैं। देखिए एल एच रूल के अंदर आपको you by we का फॉर्मूला नहीं लगाना होता है, न्यूमरेटर का डिफ्रेंशिएशन न्यूमरेटर में करना होता है और डिनोमिनेटर का डिनोमिनेटर में। चलिए बात करते हैं, एक्स स्क्वायर जब इसमें पुट करेंगे तो ये बनेगा साइन रूट कट के मॉड एक्स। इसके बाद में एक्स स्क्वायर का डिफ्रेंशिएशन करेंगे तो that is to x और डिवाइड बाई नीचे जब हम बात करेंगे एक्स क्यूब, सो ये हो जाएगा आपका थ्री एक्स स्क्वायर और limit x tending to zero. आगे देखिए इसकी बात करें तो ये कितना होगा, so that will be equal to sine of, अच्छा इसके अंदर आपसे जीरो पॉजिटिव पे लिमिट पूछी गई थी, ठीक है, नहीं तो इसकी limit according to the option क्या हो जाएगी, डज not exist आ जाएगी। सो जीरो पॉजिटिव पे थी, so sine two by three बाहर रहेगा, ठीक है, एक एक्स कट जाएगा तो sine mod x divide by x, और जीरो पॉजिटिव पे साइन मॉड एक्स एक्स ही रहेगा, तो इसकी लिमिट आ जाएगी आपके सामने two by three into one, और आपका जो पहला आंसर हो जाएगा वो क्या हो जाएगा, सही हो जाएगा। यहाँ पर लिमिट आपको जीरो पॉजिटिव पे कैलकुलेट करनी है। और वैसे भी देखिए क्योंकि आ, अगर क्वेश्चन में नहीं भी दिया है ना आपको जीरो पॉजिटिव, तो भी आपको जीरो पॉजिटिव ही लेना है, क्योंकि लिमिट वगैरह जो भी होती है हमेशा उसके कहाँ कैलकुलेट होती है, उसकी डोमेन में कैलकुलेट होती है। और क्योंकि यहाँ पर रूट टी आपका कहाँ पे आ रहा है, रूट के अंदर आ रहा है टी, तो टी की जो लिमिट है आपके सामने जब इसमें पुट करोगे आप टी, क्योंकि वो जीरो से एक्स में जा रहा है, ठीक है, तो वहां पर आपको क्या करना है, वहां पर आपको एक फाइनाइट नंबर ही पुट करना है जिससे आपके सामने वो लिमिट क्या हो जाए, आ जाए, तो वो ऑटोमेटिकली आपके सामने क्या हो जाएगी, जीरो पॉजिटिव हो जाएगी। चलिए आगे बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। नेक्स्ट है हमारा क्वेश्चन नंबर फोर्टीन, और क्वेश्चन नंबर फोर्टीन में देखिए क्या पूछा है। क्वेश्चन नंबर फोर्टीन के अंदर आपको एक इंटीग्रेशन दिया गया है वन से three x square minus two x minus two, और आपको इसको इंटीग्रेट करके बताना है कि ये कितना होगा। तो देखिए ये एक ऐसा क्वाड्रेटिक है जो आपके ऊपर की तरफ खुल रहा है। X इक्वल टू वन पर इसकी वैल्यू कितनी आ रही है, x equal to one पर इसका वर्टेक्स भी होगा, मीन्स इसी वाला यही वाला पॉइंट होगा। तो x equal to अगर वन मैं इसमें पुट करता हूं तो मेरे को मिलेगा one minus two minus four, तो ये पॉइंट है मेरा वन कॉमा माइनस थ्री। कितना है, वन पुट करने से माइनस थ्री। और जब मैं इसमें थ्री पुट कर रहा हूं तो देखिए कितना आएगा, थ्री पुट करने से आएगा नाइन, माइनस सिक्स माइनस टू, तो उस केस में इसकी वैल्यू आएगी मेरे पास में कितनी, that is nine minus six minus two और that is eight, so that is one. तो ये आपका माइनस थ्री से लेके वन तक वेरी करेगा, और माइनस थ्री से वन तक जब वेरी करेगा तो इसके बीच में इसकी और भी वैल्यूज आएगी, ठीक है। तो वो सारे पॉइंट्स पे आपका ब्रेक होगा, ठीक है। माइनस थ्री से लेकर के सबसे पहले माइनस टू तक, माइनस टू नहीं, ठीक है ना, जब ये INTEGRATION आपका माइनस टू होगा, ठीक है ना, और ये INTEGRATION देखिए आपका माइनस टू कब होगा, एक बार दोबारा देखिए, इसका जो ग्राफ आपका इस तरीके से बना है, एक्स एक्सिस भी आपका यहाँ पर नहीं ऊपर होगा, ठीक है। तो ये जो पॉइंट आ रहा है that will be equal to x equal to one, इसका क्या है वर्टेक्स है, और वर्टेक्स पर इसकी वैल्यू कितनी आ रही है that is one comma minus three, और x equal to three अगर इसमें हम पुट करते हैं तो वन आ रहा है, that means three पर ये यहाँ पर आएगा आपका that is one, ठीक है ना, थ्री कॉमा वन। तो इसके बीच में देखिए ये आपके सामने जीरो भी हुआ है, इसके बीच में ये आपका माइनस वन भी हुआ है, और इसके बीच में ये आपका माइनस टू भी हुआ है, ठीक है। तो आपको ये सारे पॉइंट्स चाहिए होंगे और आपको इंटीग्रेट करना पड़ेगा माइनस थ्री से लेकर के इस वाला, ये वाला पॉइंट अगर मान लेते हैं कि अल्फा आ रहा है इधर और ये पॉइंट बीटा आ रहा है, ठीक है ना, अल्फा और बीटा, तो माइनस थ्री से अल्फा पर ये होगा minus two time d x, फिर अल्फा से लेके बीटा तक ये होगा आपका कितना आएगा that is minus one time d x, और फिर बीटा से लेकर के ये जो पॉइंट जब निकालोगे ना तो ये x equal to zero ही आएगा, ठीक है ना। जब जीरो के ऊपर आप बात करेंगे तो ये जो पॉइंट आएगा, सॉरी आपका x equal to कितना आएगा, टू आएगा। सो बीटा से लेकर के टू, जब इसकी वैल्यू आप जीरो के इक्वलेंट करेंगे तो चलिए एक बार उसको भी निकाल लेंगे, ठीक है ना। जब ये जीरो होगा आपके सामने तो इसका रूट आ जाएगा और वो रूट जो भी होगा, ठीक है, मान लेते हैं कि वो रूट गामा है, तो वहां तक ये कितना हो जाएगा, ये माइनस टू, ये माइनस वन, माइनस थ्री से माइनस टू में ये माइनस थ्री होगा, यहाँ पर माइनस टू होगा और यहाँ पर माइनस वन होगा, और गामा से लेकर के, ठीक है, जब तक ये आपके सामने ऊपर जाएगा वन तक, ठीक है ना, तब तक ये क्या हो जाएगा, जीरो हो जाएगा। तो ये INTEGRATION आपको करना है। अब आपको अलग अलग टाइम पे देखना है कि ये जीरो कब होगा, ये माइनस वन कब होगा और ये माइनस टू कब होगा, ठीक है। तो जीरो पर तो आप इसके रूट्स निकालेंगे और इसके जब रूट्स निकालेंगे तो देखिए क्या क्या आ रहे हैं, ठीक है। ऐसे ही माइनस वन कब हो रहा है और माइनस टू कब हो रहा है, क्लियर है। तो सबसे पहले अगर माइनस टू की बात करें तो देखिए x square minus two x zero हो जाएगा और x square minus two x zero होगा, एक तो जीरो पे और एक टू पे, तो पहले वाला जो पॉइंट है वो तो आपके सामने आएगा टू।
ठीक है ना, कितना आएगा टू, तो वन के बाद में सीधा वो टू पे पहुंच जाएगा। क्लियर है। टू के बाद में देखिए कितना आ रहा है, क्योंकि, अ, माइनस टू के इक्विवेलेंट किया तो x square minus two x, तो एक्स इक्वल टू जीरो और टू, तो वन के बाद सीधे हम कहाँ पे आ गए टू पे। इसके बाद में बात करते हैं अ, बीटा कितना आएगा, जब ये माइनस वन के इक्विवेलेंट करेंगे तो इसको जब माइनस वन के इक्विवेलेंट करेंगे तो ये आएगा x square minus two x minus one equal to zero. तो इस केस में इसकी जो वैल्यूज मिलेगी आपको वो मिलेगी two plus minus root over four plus four that will be eight divide by साथ में कितना आ जाएगा टू। तो इसकी वैल्यू आएगी एक पॉजिटिव और एक नेगेटिव, बट हमें दिखाई दे रहा है कि वो आगे होगा तो ये हो जाएगा टू रूट टू, तो यहाँ से इसकी वैल्यू आएगी वन प्लस रूट टू। तो ये जो बीटा है आपके सामने ये आ जाएगा वन प्लस रूट टू। ऐसे आप गामा निकाल लें, ठीक है ना। गामा निकालने के लिए इसको किसके इक्वल करेंगे, इसको इक्वल करेंगे जीरो के, तो जीरो के इक्वल करेंगे तो यहाँ से कितना आएगा देखिए x square minus two x minus two ही रहेगा, तो इस केस में आएगा टू प्लस माइनस ये टू रूट थ्री बन जाएगा डिवाइड बाई टू, तो ये बनेगा आपका वन प्लस रूट थ्री, ठीक है। और ये आपका वन प्लस रूट थ्री है ही, और उधर आपके सामने वन हो जाएगा। अब आप देखिए इसको इजीली इंटीग्रेट कर सकते हो। देखिए क्या आएगा, बहुत ही सिंपल तरीके से इंटीग्रेट होगा। माइनस थ्री इसके साथ में जब लिमिट पुट करोगे तो अपर लिमिट टू है और लोअर लिमिट आपकी कितनी है, लोअर लिमिट आपकी वन है यहाँ पर, ठीक है ना। कहाँ से शुरू हुआ था, वन से, तो टू माइनस वन आएगा तो यहाँ से सीधा आपका आंसर आ जाएगा माइनस थ्री। यहाँ पर आएगा minus two, upper limit minus lower limit, तो वहां पर तो टू माइनस वन था, यहाँ पर था one plus root two minus two, तो ये कितना आ जाएगा, ये आ जाएगा आपका रूट टू माइनस वन, ठीक है ना। इसमें से वन में से टू सब्ट्रैक्ट हो जाएगा। यहाँ पर आएगा माइनस वन के साथ में देखिए कितना, माइनस वन के साथ में आएगा आपके सामने upper limit minus lower limit, one से वन कट जाएगा तो आपके सामने आ जाएगा root three minus root two. तो फाइनली देखिए आपका आंसर आएगा that is minus three plus two is minus one, minus two root two plus root two that is minus root two and that is minus root three. So ये आपका आंसर है ऑप्शन नंबर थ्री। इस टाइप से जो ग्रेटेस्ट इंटीजर वाले क्वेश्चंस आते हैं उनको थोड़ा सा ध्यान से कीजिएगा, ठीक है ना, क्योंकि वो आपके सामने हमेशा ब्रेक होकर के क्वेश्चन सॉल्व होगा और ब्रेक आपको सही तरीके से करना है, ठीक है। अगर एक छोटी सी गलती करेंगे तो पूरा क्वेश्चन गलत हो जाएगा। चलिए आगे बात करें। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन। क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन में देखिए हमें क्या दिया है, क्या पूछा है। क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन के अंदर आपको बोला गया है कि let f x be a differentiable function defined on zero to two such that f dash x will be equal to f dash two minus x for all x belong to zero to two. और एफ ऑफ जीरो की वैल्यू वन है, एफ ऑफ टू की वैल्यू ई स्क्वायर है, then the value of zero से to f x d x, इसकी वैल्यू क्या होगी यह हमें निकालनी है। सो चलिए बात करें, अगर मैं इसको दोनों साइड इंटीग्रेट कर दूं तो मेरे को मिलेगा f of x will be equal to minus time f of two minus x.
ठीक है ना। दोनों साइड में अगर इसको इंटीग्रेट कर देता हूं तो मेरे को मिल जाएगा f of x will be equal to f of two minus x, और एक माइनस साइन आएगा क्योंकि वहां पर क्या है आपके सामने माइनस साइन। अब देखिए आपको करना क्या है, हमें करना है जीरो से two f x d x calculate करना है, ठीक है। तो इसको कैलकुलेट करने के लिए देखिए क्या करेंगे, अगर मैं इसके अंदर लिमिट लगा दूं that is zero से two f x d x, तो आपको दिया हुआ है ही, और इसके अंदर मैंने किंग्स रूल अप्लाई कर दिया तो देखिए मेरे को क्या मिलेगा, I will be equal to zero से two f of two minus x into d x, ठीक है। और मेरे को दिया क्या है कि एफ एक्स एक डिफरेंशिएबल फंक्शन है और ये इसके इक्विवेलेंट है for all x belong to zero से टू। एफ ऑफ जीरो की वैल्यू वन है और एफ ऑफ टू की वैल्यू ई स्क्वायर है, तो ये INTEGRATION किसके इक्विवेलेंट होगा, तो चलिए देखते हैं। अच्छा, यहाँ पर आपको एक कांस्टेंट भी लिखना पड़ेगा that is सी, क्योंकि सी की वैल्यू हमें पता नहीं कि क्या होगी, ठीक है, क्योंकि इंटीग्रेट करेंगे तो एक कांस्टेंट भी आता है। इसमें अगर मैं x को जीरो पुट कर दूं तो देखिए एफ ऑफ जीरो तो मेरे पास में वन है और एफ ऑफ टू है मेरे पास में minus e square plus c. तो अब देखिए मेरे को क्या करना है कि अगर मैं इन दोनों INTEGRATION को ऐड कर देता हूं तो मेरे को क्या मिलेगा, मेरे को मिलेगा integration of two I will be equal to, या ये कहें कि uh, इन दोनों INTEGRATION का जो एडिशन होगा that will be equal to zero से two f x d x plus zero से two f of two minus x into d x, ठीक है। और जीरो से two f of two minus x d x को मैं क्या पुट कर सकता हूं, ठीक है, इसको मैं रिप्लेस कर सकता हूं, that will be c minus f of x. तो c minus f of x में पुट करूंगा तो देखिए एफ ऑफ एक्स से एफ ऑफ एक्स तो कट जाएगा और आपके सामने सिंपल बचेगा जीरो से two c into d x. इसको इंटीग्रेट करोगे तो आपके सामने आ जाएगा टू सी, ठीक है। तो आपके सामने टू आई की वैल्यू कितनी आ गई, टू सी के इक्वल, तो आई कितना आ जाएगा, that will be सी। और सी कितना था, सी था हमारा वन प्लस ई स्क्वायर, तो हमारा जो करेक्ट आंसर हो जाएगा वो कौन सा हो जाएगा, पहला हो जाएगा। क्लियर है। देखिए ध्यान से हमने क्या किया, पहले हमने इसको इंटीग्रेट किया तो यहाँ पर एक कांस्टेंट आएगा, INTEGRATION करते हैं तो जब भी हम इंडेफिनेट INTEGRATION करते हैं तो कांस्टेंट आता है सी। सी की वैल्यू निकाली हमने कैसे, एक्स की वैल्यू जीरो पुट की तो एफ ऑफ जीरो हमें वन दिया है और ये ई स्क्वायर दिया है, तो यहाँ से सी की वैल्यू मिली मेरे को वन प्लस ई स्क्वायर। फिर मेरे को जो INTEGRATION कैलकुलेट करना था उसमें मैंने किंग्स रूल लगाया और दोनों इक्वेशन को ऐड किया, ऐड किया तो ये टू आई टाइम ये बन गया, ठीक है। और इन दोनों इन दोनों में से किसी एक को अगर हम रिप्लेस करेंगे तो जैसे मैंने इसको रिप्लेस किया तो ये आएगा c माइनस एफ एक्स, या एफ ऑफ एक्स को रिप्लेस करेंगे तो c माइनस this, तो ये INTEGRATION तो कट जाएगा और आपके सामने सिंपल c बच जाएगा और लिमिट जीरो से टू, उसको जब इंटीग्रेट करोगे तो आपको टू सी आएगा, तो आई की वैल्यू c के इक्विवेलेंट आ जाएगी और c की value one plus e square के इक्वल है। इस तरीके से आपका जो पहला ऑप्शन हो जाएगा वो क्या हो जाएगा, सही हो जाएगा।
चलिए आगे बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 16। और क्वेश्चन नंबर 16 में देखिए क्या पूछा है आपको, क्या दिया गया है। क्वेश्चन नंबर 16 में आपको बोला गया है कि the value of this summation will be, ठीक है ना, इस समीशन की वैल्यू क्या होगी अगर ये ग्रेटेस्ट इंटीजर है। तो देखिए कैसे करेंगे। देखिए जब आप n की वैल्यू 1 पुट करेंगे, क्योंकि हमें सिग्मा कैलकुलेट करना है, तो ये बनेगा 0 से 1 into e to the power x, क्योंकि uh, मैंने n को 1 पुट किया है, ठीक है, तो ये 0 से 1 बन जाएगा। और साथ में ये जो लिमिट होती है ये किसकी लिमिट होती है, ये x की ही लिमिट होती है। और जब x आपका 0 से 1 होगा तो ये e की पावर x बनेगा सिंपल। ऐसे जब आप इसके अंदर n की वैल्यू 2 पुट करोगे तो ये 1 से 2 बनेगा और ये बनेगा e की पावर x माइनस वन। ऐसे ही आगे चलता रहेगा 2 से 3 के अंदर e की पावर x माइनस टू और एंड सो ऑन लास्ट तक आपका 100 तक चल जाएगा। इन सबको इंटीग्रेट करना है तो सबके अंदर यही होगा, और जब लिमिट पुट करेंगे तो यहाँ पर मिलेगा आपको e minus one. यहाँ पर इसका INTEGRATION जब करके इसको पुट करोगे तो उस पर भी देखो e माइनस वन ही आएगा, क्योंकि पहले 2 पुट करेंगे तो 2 पुट करेंगे तो e, और जब 1 पुट करेंगे तो वापस 0, सो e minus one. ऐसे इस वाले के ऊपर भी आपके सामने कितना आएगा, e माइनस वन, INTEGRATION का साइन तो हट जाएगा, e माइनस वन, और ऐसा चलता रहेगा कब तक, n इक्वल टू वन से लेकर के 100 तक। तो 1 से लेकर 100 तक टोटल 100 टाइम्स e माइनस वन आएगा और आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा पहले वाला। क्लियर है बच्चों? अच्छा, मैं लिमिट इसी में क्यों पुट की, इसमें INTEGRATION क्यों नहीं किया, क्योंकि इनका INTEGRATION यही होगा, जो फंक्शन है वही INTEGRATION है, तो आप सीधा इसमें लिमिट की वैल्यू पुट कर सकते हैं। चलिए आगे बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, और नेक्स्ट है हमारा क्वेश्चन नंबर 17। क्वेश्चन नंबर 17 में देखिए क्या पूछा है आपको। क्वेश्चन नंबर 17 के अंदर आपको एक INTEGRATION दिया गया है, the value of the integral this zero से pi mod sine two x d x. तो देखिए 0 से पाई के अंदर अगर आप मॉड की बात करें तो आप सीधा नहीं हटा सकते, आपको दो पार्ट्स में ब्रेक करना पड़ेगा। 0 से पाई पाई टू में तो ये प्लस साइन के साथ खुलेगा और आगे वाले पार्ट पर ये माइनस साइन के साथ खुलेगा, ठीक है। तो माइनस पाई पाई टू से पाई साइन टू एक्स, क्यों? क्योंकि अगर x की लिमिट 0 से पाई है तो टू एक्स की लिमिट 0 से टू पाई हो जाएगी। फर्स्ट सेकंड क्वाड्रेंट में साइन x पॉजिटिव होगा और आगे नेगेटिव होगा। चलिए इंटीग्रेट कर देते हैं। साइन टू एक्स का INTEGRATION कितना होता है, cos two x with negative sign. Limit put करनी है 0 से pi by two, minus sign ये भी प्लस हो जाएगा क्योंकि इस INTEGRATION के अंदर माइनस साइन आएगा, cos टू एक्स, और लिमिट हो जाएगी आपकी पाई से पाई पाई टू।
वैल्यूज पुट कीजिए, देखिए कितना आ रहा है। तो जब आप यहाँ पे पाई पाई टू पुट करेंगे तो ये हो जाएगा आपका cos pi by two zero, फिर minus minus plus that will be cos zero, so इसका आंसर आ जाएगा आपका वन। ठीक है, बीच में माइनस साइन था, साइन टू एक्स का जो डिफ्रेंशिएशन था, ठीक है, वो आपके सामने कितना हो जाएगा, माइनस कॉस टू एक्स, तो ये बन जाएगा प्लस। और इसके अंदर जब हम, हम लिमिट पुट करेंगे तो पहले वैल्यू कौन सी पुट होगी, पहले वैल्यू होगी आपकी पाई वाली वैल्यू पुट, और पाई वाली वैल्यू को जब पुट करेंगे, अच्छा ये माइनस साइन के साथ खुलेगा, एक INTEGRATION के अंदर माइनस साइन आएगा, तो ये कितना बन जाएगा प्लस कॉस टू एक्स, और प्लस कॉस टू एक्स का अंदर जब आप लिमिट पुट करेंगे तो ये बनेगा कॉस टू पाई, और कॉस टू पाई की वैल्यू कितनी होती है, कॉस टू पाई होता है आपका, अच्छा यहाँ पर भी देखिए कॉस पाई बना था, ठीक है ना, हमने थोड़ा सा यहाँ पर लिमिट के अंदर देखिए गड़बड़ की है, हाँ कॉस पाई बनेगा यहाँ पर, जब आप पाई पाई टू पुट करेंगे तो टू से टू कट जाएगा, और यहाँ से कितना आएगा, यहाँ से आएगा आपके सामने कॉस पाई, और कॉस पाई के अंदर कॉस पाई की वैल्यू होती है माइनस वन, तो ये हो जाएगा minus one divide by two. अच्छा एक माइनस साइन बाहर है तो ये बन जाएगा plus one by two, clear. और साथ में जब ये पुट करोगे तो भी ये कितना हो जाएगा आपके सामने वन बाई टू प्लस, ऐसे ही यहाँ पर पुट करोगे तो कॉस टू पाई आएगा, कॉस टू पाई होगा आपके सामने वन बाई टू, एक माइनस साइन यहाँ पे आएगा, एक कॉस के अंदर आएगा तो फिर से आएगा वन बाई टू, तो ऐसे आपके one by two one by two चार बार आएगा, ठीक है। और वैसे भी आप इसको एक तरीके से और भी कर सकते थे, ये दो करने की बजाय, क्योंकि ये पीरियोडिक फंक्शन है और इसका पीरियड कितना होगा, इसका पीरियड आपके सामने मॉड साइन का पीरियड होता है पाई, और इसके अंदर टू आ रहा है तो पाई पाई टू होगा, तो आप इसी INTEGRATION को डबल कर सकते थे, उससे भी आपका आंसर आ जाता। चलिए फाइनली तो हमने सॉल्व कर लिया और हमारा आंसर जो करेक्ट होगा वो यहाँ पर कितना होगा, टू होगा। क्लियर है बच्चों? सो, चलिए आगे बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 18। क्वेश्चन नंबर 18 में देखिए आपको n की टर्म में एक INTEGRATION दिया है और एक ऐसा रिलेशन दिया गया है जिससे आपको क्या करना है, अल्फा माइनस बीटा निकालना है, और आपको बोला गया है कि अल्फा और बीटा नेचुरल नंबर्स है। तो चलिए बात करते हैं। देखिए जब भी n वाले क्वेश्चंस आते हैं तो हम क्या करते हैं, हम यहाँ पर एक रिलेशन निकालते हैं INTEGRATION बाय पार्ट्स लगा के, जिस फंक्शन का INTEGRATION इजी है उसको सेकंड और जिसका डिफरेंशिएशन इजी है उसको फर्स्ट फंक्शन मानते हुए। तो चलिए देखते हैं कितना आएगा। इसको इंटीग्रेट करोगे तो आएगा x की power twenty into log mod x की power n divide by twenty minus integration of, इसका डिफ्रेंशिएशन करेंगे तो आएगा n into log mod x की power n minus one into log mod x का डिफ्रेंशिएशन होता है x और into x to the power twenty और डिवाइड बाई साथ में कितना आ जाएगा, साथ में आ जाएगा आपके सामने ट्वेंटी और इसकी लिमिट है वन से ई। अब देखिए इसमें तो लिमिट पुट कर देंगे वन से लेकर के ई तक, तो ये तो देखिए क्या बन जाएगा, I n will be equal to E put करेंगे तो ई की पावर ट्वेंटी बाई ट्वेंटी और जब आप इसके अंदर वन पुट करेंगे तो जीरो हो जाएगा क्योंकि लॉग वन की वैल्यू जीरो होती है। लेकिन देखिए माइनस ये क्या बन गया, ये बन गया आपका एन टाइम, ठीक है ना, x की पावर 19 इंटू लॉग एक्स की पावर n minus one, इसको क्या लिख सकते हैं, x की पावर 19 लॉग x की पावर n minus one को क्या लिख सकते हो आप, I n minus one लिख सकते हो और डिवाइड बाई ट्वेंटी। तो यहां से देखिए आपको एक रिलेशन मिल गया और इस रिलेशन से हम क्या करेंगे, हम अपने क्वेश्चन को सॉल्व कर लेंगे। Twenty time I n plus n time I n minus one जो है वो कांस्टेंट रहेगा हमेशा और किसके इक्वल रहेगा, ई की पावर ट्वेंटी। तो इसके अंदर अगर हम एक बार टेन पुट करें और एक बार नाइन पुट करें तो दोनों बार ये इसके इक्वल होगा। That means जब आप इसमें टेन और नाइन पुट करेंगे तो जो दो एक्सप्रेशंस आएंगे वो भी सेम आएंगे। ट्वेंटी I ten जो होगा वो प्लस टेन टाइम I nine ये इक्वल होगा आपके किसके, जब आप नाइन पुट करोगे, क्यों, क्योंकि ये भी ई की पावर ट्वेंटी के इक्वल है, वो भी ई की पावर ट्वेंटी के इक्वल होगा, तो दोनों आपस में सेम हो जाएंगे। ट्वेंटी टाइम आई की पावर नाइन और इस बार हमने n को नाइन पुट किया है तो ये बन जाएगा नाइन टाइम आई की पावर एट। तो आपको देखिए यहाँ से क्या रिलेशन मिल रहा है, आपको मिल रहा है twenty time I ten will be equal to, ये इधर आ जाएगा तो ये बन जाएगा टेन टाइम I nine और प्लस नाइन टाइम I eight. देखिए आपको टेन नाइन और एट में रिलेशन निकालना था जो आ चुका है। अब आपको रिलेशन ये दिया गया है तो इसमें और इसमें कंपेयर करेंगे तो आपको अल्फा की जगह पर टेन दिखाई देगा और बीटा की जगह पर नाइन दिखाई देगा। और आपको बोला भी गया था कि दो नेचुरल नंबर्स आएंगे और आपको उन दोनों का डिफरेंस निकालना है, alpha minus beta, so that is one, और वन आपका क्या होगा यहाँ पर सही आंसर होगा। क्लियर है? चलिए आगे बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। नेक्स्ट है हमारा क्वेश्चन नंबर 19। क्वेश्चन नंबर 19 में देखिए हमसे क्या पूछा गया है। क्वेश्चन नंबर 19 में आपको दिया गया है कि px एक रियल पॉलिनोमियल है ऑफ डिग्री थ्री, ठीक है ना। रियल पॉलिनोमियल है मींस उसके अंदर आपको इमेजिनरी नंबर्स वगैरह, इमेजिनरी कांस्टेंट्स नहीं आएंगे। Which vanishes at x equal to minus three. इसका मतलब क्या हुआ कि x equal to minus three पर वो क्या हो रहा है आपका जीरो हो रहा है। इसके अलावा आपको दिया गया है कि px है local minima at x equal to one and local maxima at x equal to minus one, तो ये इसके मैक्सिमा और मिनिमा वाले पॉइंट्स हैं।
एंड माइनस वन से one p x d x आपका एटीन दिया गया है, ठीक है। Then the sum of the all the coefficients of the polynomial p x is. तो देखिए आपको मैक्सिमा और मिनिमा दो अलग-अलग पॉइंट्स दिए गए हैं। तो देखिए हम यहीं से क्वेश्चन को स्टार्ट करते हैं। जब भी आपको मैक्सिमा और मिनिमा दिया जाए तो आप क्या करें, x प्लस वन और x माइनस वन जो आपको दो दिए गए हैं, ठीक है, ये किस चीज की वैल्यू होगी, ये होगी आपके सामने इसके px के डिफरेंशिएशन की value, that is p dash x, ठीक है। और ये आपको पता है, ठीक है, और या चाहो तो आप सीधा भी कर सकते हो, ठीक है। अगर यहाँ से अगर आपको कोई भी प्रॉब्लम आ रही हो तो आप सीधा भी कर सकते हैं। आपको थ्री डिग्री का एक पॉलिनोमियल दिया गया है, तो आप मान लीजिए कि px जो है आपके सामने वो क्या होगा, वो होगा a x cube plus b x square plus c x plus d, ठीक है ना। ये आपका क्या है, पॉलिनोमियल है। आपको जो जो कंडीशंस दी गई है आप सारी कंडीशंस लगा दीजिए, ठीक है, और जो भी यहाँ से आंसर आ रहा है, ठीक है, उसकी वैल्यू आप निकाल सकते हैं। तो देखिए माइनस वन से वन में जब इसको इंटीग्रेट करोगे तो क्योंकि ये एक ऑड, कुछ टर्म्स इसमें ऑड फंक्शन वाली होती है, तो इसका INTEGRATION जीरो हो जाएगा पहली वाली टर्म का, सिर्फ इसका INTEGRATION आएगा that is b x cube by three, इसका INTEGRATION भी जीरो होगा और यहाँ से आ जाएगा डी एक्स, और इसमें ये टू टाइम हो जाएगा आपका जीरो से वन जब लिमिट पुट करेंगे। तो यहाँ से आपको जो रिलेशन मिलेगा वो कितना मिल रहा है, देखिए यहाँ से आपको एक रिलेशन आएगा और वो आएगा जब वन पुट करेंगे तो b by three plus d will be equal to, ठीक है, इक्वल टू में टू कैंसिल आउट हो जाएगा that is nine, तो यहाँ से आपको मिलेगा b plus three d will be equal to twenty seven. ये आपकी एक कंडीशन आ गई, ठीक है, जिसको हम यहाँ लिख लेते हैं क्योंकि थोड़ा सा क्वेश्चन बड़ा रहेगा तो सॉल्व करते टाइम पे हमें थोड़ा सा इसको ध्यान से करना है। That is twenty seven, clear है। इसके बाद इसको मिटा देते हैं, b plus three D आ गया that is twenty seven. अब इसके लोकल मैक्सिमा और मिनिमा दिए गए थे, तो लोकल मैक्सिमा और मिनिमा उसको जब डिफ्रेंशिएट करोगे तो p डैश एक्स आएगा three a x square plus two b x plus c. तो इसमें जब आप वन और माइनस वन पुट करोगे तो ये जीरो होगा, तो यहां से देखिए आपको कंडीशन मिलेगी three a minus two b plus c will be zero, और साथ में आपको मिलेगा three a plus two b plus c will be zero, ठीक है। तो इन दोनों में से क्या कर दें आप, सब्ट्रैक्ट कर दें, तो ये माइनस, ये माइनस और ये माइनस, तो ये कट जाएगा, ये कट जाएगा, और यहाँ से आपको b की वैल्यू मिल जाएगी, b will be zero. B zero आ गया तो यहाँ से आपको d पता चल जाएगा, d की वैल्यू कितनी है, d की वैल्यू हो जाएगी आपके सामने नाइन, तो d आ गया नाइन और b आ गया हमारा जीरो।
ये हमारे को दो कॉन्स्टेंट्स मिल चुके हैं। चलिए इन इक्वेशन को रखिए, अभी ये काम में आएगी, ठीक है ना। इसमें से बी जीरो है, ठीक है, लेकिन एक कंडीशन हमें और मिल रही है यहाँ पर, that is three A plus C will be also zero, ठीक है, और ये कंडीशन भी हमारी काम में आएगी आगे क्वेश्चन को सॉल्व करने में। चलिए x equal to minus three पर ये जीरो है, means x equal to minus three इसका रूट है, तो यहाँ से मिलेगा twenty seven a plus nine b, लेकिन बी जीरो है तो उसको छोड़ दीजिए, प्लस इसके बाद में क्या आएगा हमारे सामने, twenty seven a plus nine b plus three c और प्लस डी, डी की वैल्यू हम निकाल चुके हैं, that will be nine will be equal to zero. तो यहाँ से देखिए हमें एक कंडीशन और, अच्छा ये माइनस थ्री पर है, ठीक है, तो माइनस थ्री पर यहाँ पर माइनस ट्वेंटी सेवन ए आएगा, ठीक है, और यहाँ पर भी आपके सामने कितना आएगा, ठीक है, आ, एक सेकंड पूरा लिख लेते हैं। x equal to minus three पर आपके सामने क्या है, x equal to minus three पर जीरो हो रहा है, सो माइनस ट्वेंटी सेवन ए, ठीक है, उसके बाद में सेकेंड टर्म जीरो हो जाएगी बी वाली, ठीक है, एक्स स्क्वायर वाली, फिर सी वाली टर्म आएगी और सी वाली टर्म पर आ जाएगा माइनस का थ्री सी और साथ में आपके सामने आगे वाले पार्ट पे आएगा और that will be d will be equal to zero, ठीक है, माइनस ट्वेंटी सेवन ए, एक सेकेंड अगर हमने देखा तो b plus three D हमारे सामने ट्वेंटी सेवन, जो INTEGRATION जब हमने किया था, ठीक है, तो हमारे सामने वहां पर कौन कौन सी टर्म बचनी चाहिए थी, एक तो x वाली टर्म जिसके अंदर b का कोएफिशिएंट था और एक आपके सामने कांस्टेंट टर्म, तो वो ठीक है। वहां पर हमने b निकाला, b zero आ गया हमारा यहाँ से, क्योंकि वन और माइनस वन इसके लोकल मैक्सिमा और लोकल मिनिमा थे, तो उनको जब पुट किया तो यहाँ से b की वैल्यू जीरो आ गई, ये भी ठीक है। B zero put करेंगे तो three a plus c zero आएगा और इसके बाद में आपको ये बोला गया है कि ये वेनिश है at x equal to three minus three पर, तो जब माइनस थ्री पुट करेंगे तो आएगा minus twenty seven a minus three c plus d will be zero. तो यहाँ से जो आपको वैल्यू आ रही है, ठीक है, वो कितनी आ रही है, d को अगर मैं नाइन पुट कर दूं तो यहाँ से इसको डिवाइड करूंगा तो यहाँ से आएगा मेरे पास में कितना, नाइन ए प्लस सी और will be equal to d. अच्छा एक सेकंड, जैसा है वैसा ही रख लें, अगर d को नाइन पुट कर दे और इसको थ्री से डिवाइड कर दे तो ये हो जाएगा माइनस का nine a minus c plus three will be zero. साथ में मेरे को ये दिया गया है कि थ्री ए प्लस सी कितना है, जीरो, तो इन दोनों को क्या कर दो, ऐड कर दो, तो यहां से मिलेगा मेरे को माइनस का six a plus three will be zero. Clear है। यहां से ए की वैल्यू कितनी आ रही है, ए आ रहा है यहां से आपका वन बाई टू।
A one by two आ गया, ठीक है ना, डी नाइन आ गया, बी जीरो आ गया, तो ए को अगर मैं वन बाई टू यहाँ पे पुट करूंगा तो यहाँ से सी कितना आएगा मेरा माइनस थ्री बाई टू, ठीक है ना, सी की वैल्यू कितनी आ रही है माइनस थ्री बाई टू। तो अब देखिए हमारा पॉलिनोमियल क्या आएगा, पॉलिनोमियल आएगा मेरा एक्स क्यूब, ठीक है ना, टू से मल्टीप्लाई कर देंगे, एक्स स्क्वायर की टर्म आएगी नहीं, एक्स की टर्म आएगी आपके सामने माइनस थ्री एक्स और प्लस कांस्टेंट टर्म वो, लेकिन वो टू से मल्टीप्लाई हो जाएगी, so eighteen will be equal to zero, ठीक है ना। ये आपके सामने क्या आ रही है, ये आपका पॉलिनोमियल आ रहा है और आपको पूछा गया है कि इसके कोएफिशिएंट्स का सम कितना होगा। So there will be 18 plus 1 19, 19 minus 3, so 16 will be your answer, ठीक है। थोड़ा सा ये कैलकुलेटिव था, ठीक है ना, क्योंकि इक्वेशन चार थी, ठीक है, तो इन चार इक्वेशंस को आपको सॉल्व करके, ठीक है, इस तरीके से इसको क्या करना है, सॉल्व करना है। सो, चलिए आगे बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 20। क्वेश्चन नंबर 20 के अंदर देखिए क्या दिया गया है, आपको एक फंक्शन दिया गया है एफ ऑफ एक्स और साथ में एक इधर लिमिट दी गई है, ये लिमिट आपको कैलकुलेट करनी है। तो सबसे पहले तो अगर हम इस लिमिट को देखें तो देखिए वन बाई एन और summation of r by n का फॉर्मेट है, तो ये आपका INTEGRATION में कन्वर्ट हो जाता है। वन बाई एन आपका डी एक्स बन जाता है और f of r by n के अंदर जहां पर भी बनेगा वो आपका फंक्शन बन जाएगा। और लोअर लिमिट आपकी वन है और अपर लिमिट एन है, तो यहाँ पर जब लोअर लिमिट जीरो और अपर लिमिट वन हो जाती है, अगर वन और एन होता है तो, अगर उसमें कुछ भी चेंजेस होते हैं तो फिर यहाँ पर भी लिमिट में आपकी चेंजेस हो जाते हैं। तो आपको क्या करना है, आपको इस INTEGRATION की वैल्यू निकालनी है, क्लियर है। और साथ में आपको यहाँ पर जो फंक्शन दिया गया है वो है log two one plus tan pi pi four x. लेकिन देखिए यहाँ पर जो लॉग है ना उसका बेस टू दिया गया है और हम जब भी फॉर्मूला वगैरह कुछ भी लगाते हैं तो उसमें एल एन होता है, तो इसको हम क्या करेंगे, एल एन में कन्वर्ट करेंगे और उसके बाद इंटीग्रेट करेंगे। तो I will be equal to, इसको एल एन में कन्वर्ट कर दिया, so one upon L N two, ठीक है, ये जो टू है वो आपके सामने नीचे आ जाएगा और ऊपर वाले को हम एल एन के फॉर्मेट में लिख देंगे one plus tan pi pi four x. और लिमिट हमारी कहाँ से कहाँ तक है, जीरो से लेके वन तक। अब देखिए अगर हम पाई पाई फोर एक्स को अगर थीटा ले लें या टी ले लें, पाई पाई फोर एक्स को अगर मैं टी ले लेता हूं, ठीक है, तो यहाँ से डी एक्स कितना आ जाएगा हमारा डी टी और साथ में आ जाएगा फोर अपॉन पाई, ठीक है, तो यहाँ पर ये बन जाएगा आपका four upon pi into L N two और साथ में ये जो INTEGRATION है आपका लिमिट कन्वर्ट हो जाएगी एक्स इक्वल टू जीरो पर जीरो और tan pi pi four x को मैंने क्या लिया, चाहो तो पूरे को ले लो, ठीक है ना, tan pi pi four x, और अगर आपने सिर्फ पाई पाई फोर एक्स को लिया है तो ये कन्वर्ट हो जाएगा पाई पाई फोर के अंदर और साथ में यहाँ पर हो जाएगा L N into one plus tan theta, tan t, ठीक है ना, ऐसा INTEGRATION ये बन जाएगा। अब आपको क्या करना है, इसको इंटीग्रेट करना है, तो इसको देखिए आप बहुत इजीली इंटीग्रेट कर सकते हैं, ठीक है। कैसे इंटीग्रेट करेंगे, तो इसके अंदर log one plus tan t का फॉर्मेट है, ठीक है। तो इसमें हम क्या करेंगे, आ, इसको अंदर प्रॉपर्टी लगा देते हैं एक बार किंग्स रूल, और उसके बाद में तो इस INTEGRATION को मैं कैलकुलेट कर रहा हूँ और लास्ट में हम फिर उसको, अ, मल्टीप्लाई कर देंगे, तो इसको I dash मान लेते हैं। तो I dash की वैल्यू कितनी आ रही है देखिए, अगर मैं इसमें प्रॉपर्टी लगाऊं तो ये होगा जीरो से pi pi four into L N of, ये बन जाएगा tan pi pi four minus t, और उसमें अगर मैं फॉर्मूला लगा देता हूं तो वो बनेगा one minus one plus one minus tan t divide by one plus tan t, ठीक है ना, ऐसा फॉर्मेट आ जाएगा। और इसको वापस क्या कर ले, सॉल्व कर ले, तो इसको सॉल्व करेंगे तो ये बनेगा आपका L N of one plus tan t one minus tan t, तो ये बनेगा two time one plus tan t. इसमें वापस अगर मैं फॉर्मूला लगा दूं तो ये बनेगा L N two minus L N of one plus tan t, L N of one plus tan t, clear है। और ये मेरा वापस क्या बन गया, I dash बन गया, तो ये इधर आकर के कितना हो जाएगा आपका टू I dash हो जाएगा। और इसको जब मैं इंटीग्रेट करूंगा तो ये कितना हो जाएगा, ये हो जाएगा एल एन टू, और इसके अंदर लिमिट क्या थी मेरी, इसमें लिमिट थी जीरो से पाई पाई फोर, तो जीरो से पाई पाई फोर जब पुट करेंगे तो ये बनेगा pi pi four into L N two, और pi pi four into L N two को जब आप इसके साथ मल्टीप्लाई करोगे four upon pi L N two को, तो दोनों एक दूसरे के रेसिप्रोकल है और दोनों मल्टीप्लाई होकर के हमारा जो फाइनल आंसर है वो इसमें कितना आ जाएगा, वन आ जाएगा, और यही हमारा आंसर है। चलिए आगे बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। नेक्स्ट है हमारा क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी वन, और क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी वन में देखिए हमें क्या पूछा है। ट्वेंटी वन में आपको दिया है लेट एफ आर से R be a continuous function such that f of x plus f of x plus one will be equal to two। साथ में हमें एक INTEGRATION दिया गया है I one will be equal to zero से eight f x d x, और आई टू दिया है माइनस वन से three f x d x, और हमसे पूछा है I one plus two I two. तो देखिए सबसे पहले तो इसके अंदर अगर मैं x को x प्लस वन से रिप्लेस करूं तो देखिए मेरे को क्या मिलेगा, मेरे को मिलेगा f x plus f of x plus one equal to two जो है वो किस में कन्वर्ट हो जाएगा, f of x plus one minus f of x plus two will be equal to two. इधर तो कोई चेंज होगा नहीं, x को मैंने x प्लस वन से रिप्लेस कर दिया, प्लस ही रहेगा माइनस नहीं होगा। इसमें से इसको सब्ट्रैक्ट कर दें तो देखिए टू से टू कट जाएगा और इससे ये कट जाएगा और आपको मिलेगा f of x will be equal to कितना, f of x plus two.
इसका क्या मतलब हुआ? इसका मतलब ये हुआ कि फंक्शन एक पीरियोडिक है जिसका पीरियड टू है, तो ये जो पहला INTEGRATION I one है आपका, ये किसके इक्वल हो जाएगा? ये हो जाएगा फोर टाइम जीरो से two f x into d x. Four time क्यों? क्योंकि इसका पीरियड है आपके सामने आ, कितना टू, तो जो एन जो कांस्टेंट है वो बाहर आ जाएगा, ठीक है। तो इस तरीके से कन्वर्जन हो जाएगा। ऐसे ही जो आई टू है आपका वो क्या होगा, देखो आई टू बन जाएगा आपका माइनस वन से three f x d x है, तो इसको भी देखिए हम जीरो से उसमें लेके आते हैं, तो x को रिप्लेस किया t plus one से, तो ये क्या बनेगा, आई टू बन गया आपका f of t plus one into d t. जब x आपका माइनस वन होगा, ठीक है, तो t कितना हो जाएगा, ठीक है, क्योंकि x को हमने रिप्लेस किया है t plus one से, तो जब x minus one होगा तो t की वैल्यू कितनी होगी, t की वैल्यू हो जाएगी माइनस टू, और जब आपके सामने x की वैल्यू थ्री होगी तो t कितना हो जाएगा, तब t की वैल्यू हो जाएगी टू। और क्योंकि f of t plus one जो है उसको मैं क्या लिख सकता हूं, उसको मैं लिख सकता हूं two time minus f of t और साथ में INTEGRATION फ्रॉम माइनस टू से टू और इंटू डी टी। इसके बाद में देखिए इसको अगर मैं वापस देखूं, क्योंकि f आपका पीरियोडिक फंक्शन है, तो ये फिर से आपका टू टाइम कन्वर्ट हो जाएगा, क्योंकि पीरियोडिक है तो जो जीरो से टू में होगा वही माइनस टू से जीरो में होगा, ठीक है। तो इसको अगर मैं मिटा देता हूं यहाँ से, तो देखिए मेरे को क्या मिल रहा है, मेरे को मिल रही है आई टू की वैल्यू, ये इंटीग्रेट हो जाएगा आपका यहाँ पर, ठीक है ना, टू का INTEGRATION एक्स होगा और लिमिट पुट करोगे तो टू माइनस टू ये बन जाएगा आपका eight, four into two eight and minus ये बन जाएगा टू टाइम और साथ में कितना, जीरो से two f t d t, zero से t f t d t, और टू टाइम जीरो से two f t d t की वैल्यू कितनी होगी, यहाँ से एक्स को आप टी से अगर रिप्लेस करोगे तो ये बनेगा I one by two, तो ये बनेगा eight minus I one divide by two. तो यहाँ से इसको टू से मल्टीप्लाई कर दीजिए, so two I two plus I one की जो वैल्यू होगी वो किसके इक्वल आ जाएगी, सिक्सटीन के इक्वल हो जाएगी, और यही आपका क्या है आंसर। तो आपसे क्या पूछा है, यही पूछा है two I two plus I one और that will be equal to sixteen. Clear है बच्चों? चलिए आगे बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, और नेक्स्ट है हमारा क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी टू। देखिए क्या पूछा है ट्वेंटी टू के अंदर आपको दिया गया है कि if the normal to the curve this at the point A comma B is the parallel to the line this, then the value of A plus six B का मॉडुलस, ठीक है ना, ये कितना आएगा इसके बारे में बताना है। सो चलिए बात करते हैं। सबसे पहले तो क्योंकि अगेन देखिए लेमनीज है तो इसको डिफ्रेंशिएशन कर दिया, तो y dash x d y by d x जो होगा आपके सामने, ठीक है ना, वो किसके इक्वल आएगा, वो आएगा two x square minus fifteen x plus ten.
और आपको दिया गया है कि इसके अंदर नॉर्मल इसके पैरेलल है, तो यहाँ से नॉर्मल की जो स्लोप होगी वो कितनी हो जाएगी, माइनस वन बाई थ्री। और नॉर्मल की स्लोप अगर ये है तो टेंजेंट की इस पॉइंट पर क्या होगी, there will be two A square minus fifteen A plus ten जो होगा वो किसके इक्वल हो जाएगा, वो थ्री के इक्वल हो जाएगा, क्योंकि नॉर्मल की स्लोप अगर ये है तो dy by D x होती है, वो टेंजेंट की स्लोप होती है और वो थ्री के इक्वल आ जाएगी। तो यहाँ से आपको ए के अंदर रिलेशन मिलेगा, देखिए two A square minus fifteen A और plus seven will be equal to zero. देखिए दो फैक्टर्स क्या आते हैं, एक जगह पे अगर टू ए ले लेते हैं, एक जगह पर ए ले लेते हैं, तो हमें फिफ्टीन चाहिए, तो इधर ज्यादा चाहिए तो इधर माइनस सेवन और इधर minus one, fourteen plus one fifteen और सेवन। तो ए की दो वैल्यूज आएगी, one is one by two और second one is seven. But शायद क्वेश्चन में हमें दिया गया है कि ए वन से बड़ा है, ठीक है ना, ए की वैल्यू क्या है, वन से ग्रेटर है, और ए वन से ग्रेटर है मीन्स ए की वैल्यू कितनी होगी, सेवन होगी। तो ये हमारे सामने ए आ चुका है। चलिए अब आगे बात करते हैं बी के बारे में। बी क्या है, इसके लिए आपको दिया गया है कि ये जो पॉइंट ए कोमा बी है आपका, ठीक है ना, ये इसके ऊपर लाई कर रहा है, तो इसको अगर हम इंटीग्रेट कर दें तो बी इक्वल टू कितना आ जाएगा, टू। इसको कहाँ से कहाँ इंटीग्रेट करना है आपको, अब जीरो से सेवन, क्योंकि आपको इसकी वैल्यू आ चुकी है, एक्स ही आपका क्या है ए, तो जीरो से सेवन में इंटीग्रेट करना है, तो two into t cube by three minus fifteen into t square by two and plus ten t, और इसके अंदर लिमिट पुट करनी है हमें कहाँ से कहाँ तक, जीरो से लेकर के सेवन तक। तो यहाँ पर जब ये लिमिट पुट करेंगे तो हमें बी की वैल्यू मिल जाएगी। तो चलिए देखते हैं कितना आ रहा है, ये थोड़ा सा कैलकुलेटिव रहेगा, two by three into seven का cube minus fifteen by two into seven का square and plus ten time seven. So चलिए आगे इसको कैलकुलेट करते हैं, देखें कि क्या आ रहा है यहाँ से। तो यहाँ से देखिए हमें क्या मिल रहा है, इसके अंदर से देखिए सेवन को कॉमन ले लेते हैं, सेवन कॉमन आ रहा है, सो सेवन को कॉमन लिया तो यहाँ पर बचेगा two into forty nine divide by three minus एक सेवन कॉमन आ जाएगा, there will be one zero five divide by two और यहाँ से पूरा सेवन बाहर आ जाएगा, सो that will be ten. तो हमें क्या मिल रहा है यहाँ से, हमें मिल रहा है सेवन, सिक्स एलसीएम आ जाएगा, तो यहाँ पर आएगा देखिए एक टू इधर से आएगा four into four forty nine, so there will be one ninety six minus ये थ्री से मल्टीप्लाई हो जाएगा थ्री वन फाइव और प्लस यहाँ पर आ जाएगा सिक्सटी। तो अब देखिए इसको कैलकुलेट करते हैं और हमें देखिए सिक्स बी चाहिए, ठीक है, तो सिक्स बी सिक्स को उधर मल्टीप्लाई कर देते हैं बी की तरफ, तो यहाँ से सिक्स बी की वैल्यू आ जाएगी हमारे सामने कितनी, सिक्स बी की वैल्यू आएगी one ninety six plus sixty, there will be one fifty six और minus three one five इसमें से सब्ट्रैक्ट कर देते हैं किसको, आ, कितना आया था 256 को, तो देखिए कितना आएगा, fifteen minus six there will be, एक सेकेंड, 196 प्लस 60, और यहाँ पर आएगा था 4, आ, बिल्कुल सही है 156, तो 44 और प्लस उधर से आएगा 15, तो ये आ जाएगा आपके सामने कितना, फोर्टी फोर प्लस 15 आ जाएगा आपके सामने फिफ्टी नाइन, और वो भी कैसा माइनस का, और साथ में एक सेवन का मल्टीप्लीकेशन, तो सेवन से जब इसको मल्टीप्लाई करेंगे तो ये आएगा 63 और seven into five thirty five plus one forty one, so minus four one three. हमें निकालना क्या है, ए प्लस सिक्स बी का मॉड, ए है सेवन माइनस फोर वन थ्री का मॉडलस, तो आपका जो करेक्ट आंसर होगा वो होगा 406, ठीक है ना। ये आपका क्या है इसका आंसर। थोड़ा सा देखिए कैलकुलेटिव था, ठीक है ना, ऐसे जो कैलकुलेटिव क्वेश्चंस आते हैं उनको थोड़ा सा ध्यान से इस तरीके से सॉल्व करें। चलिए आगे बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, और नेक्स्ट है हमारा क्वेश्चन नंबर 23। और क्वेश्चन नंबर 23 में देखिए आपको क्या बोला गया है, क्या दिया है। क्वेश्चन नंबर 23 के अंदर आपको f x and g x दो फंक्शंस दिए हैं जो इस कंडीशन को सेटिस्फाई कर रहे हैं। F x square plus g four minus x will be equal to four x cube, और साथ में आपको दिया गया है g four minus x plus g x will be zero, so minus four से four f x square d x किसके इक्वल होगा, ये आपको निकालना है। सो चलिए बात करते हैं। सबसे पहले अगर हम उसमें बात करें तो क्योंकि x की जगह पर माइनस एक्स पुट करते हैं तो फंक्शन चेंज नहीं हो रहा है, तो वो एक इवन फंक्शन है, तो उसके अंदर हमने टू टाइम कर दिया जीरो से four f x square into d x, ये आपके सामने क्या है आई। अब देखिए इसके अंदर हम क्योंकि हमें फोर माइनस एक्स टाइप का कुछ जनरेट करना है, ठीक है, तो x के अंदर इसमें किंग्स रूल लगाते हैं और देखते हैं क्या आ रहा है। तो यहाँ पर आ रहा है टू टाइम जीरो से फोर और ये बन जाएगा f of four minus x का whole square into d x. अब देखते हैं इसके अंदर क्योंकि हमें f of four minus x नहीं दिया हुआ है बट वो हम ला सकते हैं, ठीक है ना। इसके अंदर हमने x को फोर माइनस एक्स से रिप्लेस किया तो ये बन गया हमारे सामने f of four minus x का होल स्क्वायर। इसमें x की जगह फोर माइनस एक्स पुट करेंगे तो ये जी एक्स ही बन जाएगा और इक्वल टू में आ जाएगा फोर टाइम ये बन जाएगा फोर माइनस एक्स का होल क्यूब, क्योंकि x को हमने किससे रिप्लेस किया है फोर माइनस एक्स से।
अब देखिए अगर मैं इसकी जगह पर एफ ऑफ एक्स स्क्वायर जो है उसको भी मैं रिप्लेस कर सकता हूं और साथ में f of four minus x है उसको भी मैं रिप्लेस कर सकता हूं। क्लियर है? या मैं ये कहूं कि मैं अगर इन दोनों को ऐड करूं, ठीक है ना, इस इक्वेशन को और इस इक्वेशन को मैं अगर ऐड कर देता हूं तो देखिए g x plus g of four minus x, इसकी वैल्यू तो मेरे को क्या दी गई है, जीरो दी गई है, तो ये तो हो जाएगा जीरो और यहाँ पर इन दोनों का एडिशन हो जाएगा f of x square plus f of four minus x square. तो अगर मैं इन दोनों इंटीग्रेशंस को ऐड कर देता हूं तो देखिए जो टू आई आएगा वो किसके इक्विवेलेंट होगा, टू तो कॉमन आएगा और f of x square plus f of four minus x का होल स्क्वायर, इन दोनों का एडिशन जो किसके इक्विवेलेंट है, जो इक्विवेलेंट है आपका फोर एक्स क्यूब और साथ में plus four into four minus x का होल क्यूब। बस आपका क्वेश्चन कंप्लीट है। इसको आपको इंटीग्रेट करना है जीरो से फोर में। बस इतना सा काम आपको यहाँ पे करना था, इसे मैनिपुलेशंस, और इसके बाद में इस INTEGRATION को आप सब लोग सॉल्व कर सकते हो। एक्स क्यूब का INTEGRATION कितना आएगा, एक्स की पावर फोर बाई फोर, तो वो कैंसिल आउट हो जाएगा, सो एक्स की पावर फोर प्लस ये माइनस हो जाएगा क्योंकि फोर माइनस एक्स का INTEGRATION करेंगे तो ये बनेगा फोर माइनस एक्स की पावर फोर, और इसके अंदर आपको लिमिट पुट करनी है कहाँ से कहाँ तक, जीरो से लेकर के फोर तक। तो जीरो से लेकर फोर तक की देखिए जब लिमिट पुट करेंगे तो क्या आएगा, यहाँ पर आएगा फोर की पावर फोर, इसमें जब जीरो पुट करेंगे तो ये कितना हो जाएगा माइनस फोर की पावर, अच्छा इसको और इसको हमने ऐड किया था, ठीक है, और इसका जब INTEGRATION करेंगे तो फोर माइनस एक्स की पावर फोर, या ये कहें कि फोर माइनस एक्स को मेरे को टी पुट करना पड़ेगा, ठीक है, और एक्स को क्योंकि मैंने फोर माइनस एक्स से ही रिप्लेस किया था तो इसको और इसको आपको ऐड ही करना है, ठीक है, और ऐड करने के बाद में एक्स की पावर फोर और ये आएगा four x cube plus this, तो इसका INTEGRATION तो डायरेक्ट हो जाएगा, ठीक है, लेकिन इसका INTEGRATION करने के लिए आपको क्या करना पड़ेगा, क्योंकि जीरो से फोर में आपको इसको इंटीग्रेट करना है और ये शिफ्ट हो गया है, ठीक है, तो फोर माइनस एक्स को टी पुट करेंगे तो इसकी लिमिट चेंज हो जाएगी। तो एक काम करते हैं दोनों को अलग अलग कर लेते हैं, ठीक है, क्योंकि उसके अंदर अलग रहेगा इसमें अलग रहेगा। तो इसका INTEGRATION तो अभी हमने किया एक्स की पावर फोर और इसमें लिमिट पुट करेंगे तो ये हो जाएगा आपका कितना, टू की पावर एट, ये पहले वाला INTEGRATION आ गया। दूसरे वाला INTEGRATION निकालने के लिए फोर माइनस एक्स को टी पुट करते हैं, अगर फोर माइनस एक्स को टी पुट कर लिया, ठीक है, तो माइनस डी एक्स कितना हो गया, डी टी। तो आपकी जो लिमिट है वो कन्वर्ट हो जाएगी, जब x zero होगा तो ये फोर होगा और जब x four होगा तो ये जीरो होगा, और ये बनेगा तो आपका टी क्यूब ही, फोर टी क्यूब और साथ में एक माइनस साइन। लेकिन क्योंकि आपको इसको लिमिट को रिवर्स करना पड़ेगा और लिमिट को जब आप रिवर्स करेंगे तो ये बन जाएगा आपका जीरो से four into four t cube into d t. तो ये भी वही INTEGRATION है जो आपका पहले वाला है।
या एक काम आप कर सकते थे, इसमें प्रॉपर्टी लगा देते तो ये भी आपका इसमें कन्वर्ट हो जाता। तो इसका भी आंसर वही आना है जो पहले वाले का आया था, टू की पावर एट। तो आपका जो टोटल आंसर आ जाएगा इन दोनों का सम, जो कि कितना आ जाएगा फाइव वन टू, ये आपका आंसर है। चलिए आगे बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। और नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है देखिए, नेक्स्ट है हमारा क्वेश्चन नंबर 24। क्वेश्चन नंबर 24 में देखिए क्या दिया है हमें, हमें दिया माइनस ए से a mod x plus mod x minus two into d x will be equal to twenty two. और हमें ये निकालना है ए से minus a x plus greatest integer x into d x, इसकी वैल्यू क्या आएगी। ठीक है, तो देखते हैं कि पहले वाले को पहले सॉल्व करने से कितना आ रहा है। तो इसको हमें ब्रेक करना पड़ेगा पार्ट्स में। तो देखिए सबसे पहले माइनस ए से जीरो तक, क्योंकि ये मॉड एक्स जीरो पे ब्रेक होगा और ये दोनों नेगेटिव हो जाएंगे, so minus two x plus two. इसके बाद में जीरो से लेकर के टू तक, जीरो से टू तक फिर से पहले वाला तो आपका पॉजिटिव हो जाएगा लेकिन दूसरा वाला नेगेटिव रहेगा, तो एक्स से एक्स कट के ये हो जाएगा टू टाइम डी एक्स। और फिर आपका टू से लेकर के ए तक और टू से लेकर के ए तक में ये कितना हो जाएगा, दोनों पॉजिटिव हो जाएंगे, तो ये हो जाएगा two x minus two into d x, और ये दिया है आपको कितना ट्वेंटी टू। चलिए सॉल्व करते हैं कितना आ रहा है। इसको जब इंटीग्रेट करेंगे तो आएगा minus two x square by two, so that will be minus x square plus two x, और लिमिट पुट करनी है आपको माइनस ए से जीरो। यहाँ पर two into x limit put करनी है जीरो से टू, और यहाँ पर आएगा x square minus two x और लिमिट पुट करनी है आपको टू से ए। ठीक है, चलिए देखते हैं कितना आ रहा है। इसमें जीरो पुट करेंगे तो जीरो, माइनस पुट करेंगे तो एक माइनस साइन बाहर आएगा, और इसमें जब माइनस ए पुट करेंगे तो ये होगा माइनस ए स्क्वायर, और इसमें जब माइनस ए पुट करेंगे तो ये होगा माइनस टू ए प्लस यहाँ पर आएगा फोर, बाकी पार्ट जीरो हो जाएगा। इसमें पुट करेंगे तो ये कितना आ रहा है देखिए ए स्क्वायर, और जब ए पुट करेंगे तो ये कितना हो जाएगा माइनस टू ए, और साथ में जब टू पुट करेंगे तो ये होगा माइनस फोर, और जब यहाँ टू पुट करेंगे तो ये बन जाएगा आपका प्लस फोर। तो इस तरीके से आपका ये INTEGRATION आएगा। अब चलिए इसमें इसको सिंप्लीफाई करें अगर हम, तो देखते हैं कितना आ रहा है। तो यहाँ से आएगा ए स्क्वायर और यहाँ से भी a square, so that is two a square. यहाँ से प्लस टू ए, यहाँ से माइनस टू ए, तो ये कट जाएगा, माइनस फोर से फोर कट जाएगा, तो plus four will be equal to twenty two. तो यहाँ से ए स्क्वायर की वैल्यू कितनी आ रही है, ए स्क्वायर की वैल्यू नाइन, तो ए की वैल्यू आएगी आपकी प्लस माइनस थ्री। ठीक है, आपको बोला गया क्या है कि ये ग्रेटेस्ट इंटीजर है लेस देन और इक्वल टू, तो INTEGRATION आपका थ्री से माइनस थ्री हो या माइनस थ्री से थ्री एक ही बात है। ठीक है, अब आपको क्या करना है, इसको इंटीग्रेट करना है। ठीक है, माइनस थ्री से थ्री में इंटीग्रेट कर देते हैं। ठीक है, दोनों केस में सेम INTEGRATION बनेगा, चाहे थ्री लोगे या माइनस थ्री लोगे। तो पहले वाला तो ऑड फंक्शन है, ये जीरो हो जाएगा, और दूसरे वाला आपका पार्ट्स में ब्रेक हो जाएगा। और पार्ट्स में ब्रेक होकर के देखिए क्या आंसर आएगा, माइनस थ्री से लेकर के माइनस टू तक ये कितना होगा, माइनस थ्री एक्स, और लिमिट पुट करेंगे माइनस थ्री से माइनस टू। फिर आएगा माइनस टू, लिमिट पुट करेंगे माइनस टू से माइनस वन। फिर आएगा minus one into x, limit put करेंगे माइनस वन से जीरो। फिर आएगा zero into x, limit put करेंगे जीरो से वन। फिर आएगा one into x, limit put करेंगे वन से टू, और फिर आएगा two into x, limit put करेंगे कहाँ से कहाँ तक, टू से थ्री तक। बस इतना ही करना है। तो देखिए हर केस में कितना आंसर आ रहा है। पहले वाले में आएगा माइनस टू प्लस थ्री, ठीक है ना, तो माइनस टू प्लस थ्री कितना हो जाएगा, माइनस थ्री। इसी के साथ इसके अंदर अगर हम बात करें कितना आएगा आंसर। अच्छा, आपको इसको ए को पॉजिटिव ही लेना है, यहाँ पर क्वेश्चन के अंदर वैसे दिया हुआ नहीं, बट ए आपका क्या था, पॉजिटिव नंबर था, ठीक है, क्योंकि माइनस ए से ए के अंदर हम उसको इंटीग्रेट कर रहे हैं, ठीक है, तो इंटीग्रेशन की वैल्यू पॉजिटिव आ रही है, ठीक है, और पॉजिटिव वैल्यू आपके सामने तभी आती है, ठीक है, जब आप उसको क्या करते हो, लोअर लिमिट से अपर लिमिट तक करते हो। तो ए को प्लस थ्री ही लेना है, तो अगर आप ये लिमिट लगाओगे तो यहाँ पर फिर बाहर आपका एक माइनस साइन भी रहेगा, तो ये जो भी आंसर आएगा इसके बाहर आपका एक माइनस साइन रहेगा। तो यहाँ से आएगा माइनस थ्री, यहाँ से आएगा माइनस टू, यहाँ से आएगा माइनस वन, ये हो जाएगा जीरो, यहाँ पर आएगा आपके सामने वन और यहाँ पर आएगा आपके सामने टू। तो ये और ये पार्ट तो कट जाएगा और आपका फाइनली जो आंसर आएगा वो कितना आ जाएगा, थ्री आ जाएगा, क्योंकि हम माइनस थ्री से थ्री में इंटीग्रेट कर रहे थे। तो जो फाइनल आंसर है हमारा वो कितना होगा, थ्री होगा। क्लियर है? चलिए आगे बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, और नेक्स्ट है हमारा क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फाइव, जो कि आज का लास्ट क्वेश्चन है। और देखिए कैसे सॉल्व करना है। माइनस टू से टू में मॉडुलस लगाना है आपको इसके अंदर, ठीक है। और मॉड वाले पार्ट को देखिए कैसे करते हैं, ठीक है। मॉड वाले पार्ट को आपको पार्ट्स में ब्रेक करना होता है जब वो पॉजिटिव और नेगेटिव होता है। तो इसमें से अगर मैं थ्री को कॉमन ले लूं तो ये है x square minus x minus two, ये बनेगा थ्री एक्स एक्स माइनस का एक्स चाहिए तो ये तो माइनस का टू और ये प्लस का वन। माइनस वन से टू के अंदर ये क्या रहेगा, नेगेटिव रहेगा। तो आपको क्या करना है, माइनस टू से लेके माइनस वन तक तो एज it is means positive होगा, थ्री को चाहो तो बाहर ले लो, तो अंदर आपके सामने क्या बचेगा, x square minus x minus two, और इसके बाद में माइनस वन से लेकर के टू तक, माइनस वन से टू तक ये पूरा नेगेटिव रहेगा, तो वहां पर इस बाहर माइनस साइन आ जाएगा, थ्री है ही, और साथ में आ जाएगा x square minus x minus two. इसको आप इंटीग्रेट कर लीजिए, इससे जो भी आंसर आएगा वो आपका फाइनल आंसर है। क्लियर है? तो ऑल ओवर थ्री को बाहर निकाल दिया, ठीक है, लास्ट में मल्टीप्लाई कर देंगे। इसको इंटीग्रेट किया तो यहाँ पर आएगा x cube by three minus x square by two और साथ में आएगा माइनस का टू एक्स, और लिमिट पुट कर दी माइनस टू से माइनस वन।
साथ में माइनस थ्री को हम बाहर निकाल चुके हैं तो यहाँ पर एक minus sign x cube by three, इसके साथ में यहाँ पर जब पुट करेंगे तो माइनस का एक्स स्क्वायर बाई टू और माइनस का टू एक्स, और इसमें लिमिट पुट करनी है माइनस वन से टू। तो देखिए जब मैं यहाँ पर माइनस वन पुट करूंगा तो ये नेगेटिव में आ रहा है, और जब यहाँ पर माइनस वन पुट करूंगा तो ये पॉजिटिव है लेकिन बाहर नेगेटिव है। तो आप माइनस वन एक में ही पुट कर दो और उसको टू टाइम कर दो। तो देखिए बाहर थ्री था तो वो हो जाएगा आपका सिक्स टाइम, और इस, इस पहले वाले में मैं माइनस वन पुट कर रहा हूँ, ध्यान से देखिएगा। माइनस वन जब आप यहाँ पे पुट करेंगे तो आपको कितना मिल रहा है, देखिए माइनस वन पुट करने से ये होगा minus one by three, minus one put करने से ये एक्स स्क्वायर है तो ये होगा आपका माइनस वन बाई टू, और यहाँ पर ये वाला जो पार्ट है आपके सामने ये कितना आ जाएगा, that is, क्योंकि माइनस वन पुट कर रहा हूँ, ये लोअर लिमिट है, ये आपकी अपर लिमिट है, ठीक है, तो ये पॉजिटिव आना चाहिए, तो हाँ ऑल ओवर क्वांटिटी पॉजिटिव आएगी, ये नेगेटिव में ही रहेगा। और माइनस वन जब पुट करूंगा तो ये कितना बन जाएगा, प्लस टू बन जाएगा, ठीक है ना, ये नेगेटिव, ये नेगेटिव और ये पॉजिटिव, क्लियर। और ये सिक्स क्यों हो गया, क्योंकि देखिए जब मैं इसमें माइनस वन पुट करूंगा तो वही क्वांटिटीज आएगी, बट इसमें और इसमें क्या रहेगा, आपका ऑपोजिट साइन रहेगा। क्यों, क्योंकि यहाँ पर बिल्कुल ये ऐसा है और इसके बाहर आपके सामने क्या है, माइनस साइन, और ये अपर लिमिट में है और ये लोअर लिमिट में है, इसलिए दोनों एक दूसरे में आ, वो कन्वर्ट हो जाएंगे। माइनस टू पुट करूंगा तो वो थ्री टाइम रहेगा, तो देखिए three time minus two put किया so minus eight by three, minus two put किया so there will be minus four by two, और साथ में कितना आ जाएगा, प्लस फोर। अच्छा माइनस टू पुट करूंगा तो बाहर एक माइनस साइन भी आएगा, तो बाहर भी एक आपके सामने एक माइनस साइन रहेगा। इसमें प्लस टू पुट करूंगा तो बाहर माइनस साइन है वो एज it is रहेगा, थ्री के साथ मल्टीप्लीकेशन, और देखिए कितना आएगा एट बाई थ्री, और यहाँ पर आएगा माइनस का फोर बाई टू, और यहाँ पर कितना आ जाएगा आपके सामने, टू पुट करेंगे तो माइनस का फोर। तो ये आपका फाइनली आंसर है। इसको जब आप कैलकुलेट करेंगे तो आफ्टर कैलकुलेशन आपका जो फाइनल आंसर रहेगा यहाँ पर, ठीक है, वो कितना आ जाएगा, उसकी वैल्यू आएगी, आ, वो कैलकुलेट करने पे पता चलेगा कि क्या वैल्यू आएगी, ठीक है। तो चलिए कैलकुलेट कर लेते हैं, जब इतना किया है तो इसको भी कैलकुलेट कर लेते हैं, तो देखते हैं कितना आ रहा है। यहाँ से आएगा देखिए सिक्स, इन इस सिक्स को अंदर मल्टीप्लाई कर दिया तो ये आएगा माइनस सिक्स, यहाँ पर मल्टीप्लाई करेंगे तो ये हो जाएगा, अच्छा six by three minus two हो जाएगा, यहाँ पर माइनस थ्री, और यहाँ पर कितना आ जाएगा सिक्स इंटू टू ट्वेल्व। ये पहला वाला पार्ट है, इसके अंदर मल्टीप्लाई किया माइनस थ्री को एट, ये मल्टीप्लाई होगा four into three there will be twelve by two, twelve by two कितना हो जाएगा सिक्स, और यहाँ पर कितना आएगा माइनस ट्वेल्व। ऐसे ही यहाँ पर थ्री कैंसिल आउट हो जाएगा माइनस एट, यहाँ पर माइनस माइनस प्लस हो जाएगा twelve by two, so that is again six, और साथ में यहाँ पर फोर इंटू थ्री कितना हो जाएगा ट्वेल्व। तो ये आपका फाइनल आंसर रहेगा। इसको कैलकुलेट कर लीजिए, एट से माइनस एट गया, सिक्स से सिक्स, सिक्स से सिक्स नहीं जाएगा, सिक्स रहेगा, ट्वेल्व से ट्वेल्व, सिक्स और सिक्स हो जाएगा ट्वेल्व प्लस ट्वेल्व ट्वेंटी फोर, और यहाँ पर three minus two that is minus five. तो आपका जो फाइनल आंसर आएगा वो कितना होगा नाइन, नाइन नहीं nineteen, so nineteen will be the answer. Clear है? तो ये था आपका आज का लास्ट क्वेश्चन, ठीक है। और इसके अंदर जो हमने डिस्कस किया है डेफिनेट इंटीग्रेशन में, वो मेनली आपका प्रॉपर्टीज और साथ में फंक्शंस के काफी सारे कॉन्सेप्ट्स यूज हो रहे थे, ठीक है, ऑड इवन, पीरियोडिसिटी, ठीक है, इंटीग्रेशन, ठीक है, तो बहुत सारी चीजें हम लोगों ने डिस्कस की है। और लास्ट तीन अटेम्प्ट जो थे आपके, उसमें सारे जो डेफिनेट इंटीग्रेशन के क्वेश्चंस आए थे वो सब यही क्वेश्चंस थे, और इसी टाइप के ये समझ लीजिए कि आप जो आगे पेपर देने जा रहे हैं उसके अंदर आने वाले हैं। क्लियर है? Okay, thank you very much.